हे हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Unacademy पे। मैं Deepak Kumar Singh तहे दिल से आपका अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ अपने इस session में। ठीक है, status of women in India. तो indian society के धीरे धीरे हम लास्ट फेज में पहुँच रहे हैं और indian society को कंप्लीट करने भी, ठीक है, बहुत जल्दी हम लोग इसको कंप्लीट कर लेंगे। आपको स्क्रीन पे कुछ दिख रहा होगा, ठीक है, मालूम ना क्यों मुझे लगता है कि जब मैं किताबें पढ़ता हूँ, खासकर प्राचीन भारत की, मध्यकाल की, आधुनिक भारत की, और उसमें जो मैं विमेन के बारे में पढ़ता हूँ, जो एक फीमेल के बारे में मेरी अंडरस्टैंडिंग है, वो कुछ इस प्रकार से होती है। शायद आप सब, आप सभी को भी होती होगी। फॉर एग्जाम्पल, हमारे यहाँ पे प्राचीन समय से महिला जो है, जो एक विमेन है, एक स्त्री जो है, वो पूजी जाती रही है देवी माँ के रूप में। और उसके बाद आप देखेंगे हमारी इसी सोसाइटी में बहुत सी ऐसी विमेन हैं, बहुत सी ऐसी फीमेल थी जिन्होंने अपने हिसाब से एक, एक अपना बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन दिया हमारे यहाँ वेद में, हमारे यहाँ उपनिषद में, जैसा कि हम सभी जानते हैं। फिर धीरे धीरे समय बीता, मिडिवल एज आया, वहाँ पे मीराबाई हुई। मीराबाई एक समाज में उस परिवार से बिलोंग करती थी, उनका विवाह उस परिवार में हुआ था जो महाराणा प्रताप, आपने नाम सुना होगा, ठीक है, तो ऐसे परिवार में उनका विवाह हुआ। और मीराबाई ने, ऐसा माना जाता है कि उन्होंने जोगिनी का रूप धारण कर लिया। और जब मीराबाई ने जोगिनी का रूप धारण किया तो ऐसे लोग, अ, उनके पति से मिलते तो ताने मारते। आप जानते हैं भारतीय समाज में एक बहुत बड़ा एक शब्द है ताना मारना। तो बोलते थे, कहते थे कि अरे भाई तुम्हारी पत्नी तो जोगिन हो गई, ठीक है। तो उनके पति कहते थे कि अरे भाई, मतलब उन्होंने बोला कि आप, आपकी पत्नी जोगिन होगी, भगवान श्री कृष्ण के प्रेम में जोगिन होती फिर रही हैं। तो उन्होंने कहा कि हाँ भाई, हम कुंवर सा हैं और मजाक की बात थोड़ी ना है, हमारा कंपटीशन किसी आम आदमी से नहीं बल्कि भगवान से। इतना अच्छा जवाब दिया मीरा, अ, बाई के उस समय जो पति देव थे खासकर, ठीक है। तो हमने समाज में बस एक चीज़ देखा है कि जब हम देखते हैं तो समाज में महिलाओं का एक अलग रूप दिखता है हमारे साहित्य में, ठीक है। वही प्राचीन समय में एक लीलावती थी जिनको बहुत नॉलेज था, फिर आपने देखा होगा ऐसी दक्षिण भारत में साहित्य की रचना करने, फिर कन्नगी का नाम सुना होगा आपने, ठीक है, कन्नगी का नाम सुना होगा आपने। इस प्रकार से हमने समाज में अलग अलग प्रकार से महिलाओं को अलग अलग रूप दिया है। कभी सौंदर्य के रूप में माना है, कभी वीरता के रूप में माना है। अगर हम देखेंगे हमारे लिटरेचर में, हमारे म्यूजिक में जो हमारे रस हैं, नौ रस, ठीक है, वो नौ रस के रूप में मालूम ना कहीं ना कहीं वो नौ रस तो मुझे लगता है कि एक पुरुष में तो सारे नहीं देख सकते, लेकिन एक महिला में वो नौ रस देखने को मिल जाएंगे। मिलेंगे कि नहीं मिलेंगे? बिल्कुल मिलेंगे। चाहे रौद्र ले लो, चाहे करुणा का ले लो, चाहे ममता का ले लो, ठीक है, चाहे श्रृंगार का ले लो, ठीक है, ये सारे रस आपको देखने को मिल जाते हैं। फिर आधुनिक भारत की बात करते हैं, मॉडर्न इंडिया की बात करते हैं, तो हमें लक्ष्मी बाई भी दिखती हैं, जिन्होंने अपने पराक्रम से अंग्रेजों को धूल चटा दी थी। और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में अंग्रेजों ने किसी को भी लेकर इतना इतनी बड़ी बात नहीं बोली जितनी कि लक्ष्मीबाई को, महारानी लक्ष्मीबाई जो है, रानी लक्ष्मीबाई, उनको लेकर बोला गया। तो रानी लक्ष्मीबाई को लेकर एक ही शब्द बोला था एक अंग्रेज ऑफिसर ने कि ये जो ज़मीन पे पड़ी हुई है, ठीक है, मैंने पूरे अपने जी मतलब लाइफ टाइम में अपने जब मतलब जब तक मैं भारत में रहा हूँ तब तक मैंने ऐसी वीरांगना, ऐसा मर्द नहीं देखा। मर्द नाम से संबोधित किया, समझिएगा। मालूम ना क्यों मुझे जब भी मैं लिटरेचर पढ़ता हूँ ना तो मुझे अंग्रेज इस मान इस मायने में तो सही लगते हैं। जो ये मर्द शब्द दिया गया ना, ये शक्ति का प्रतीक है, ठीक है, हाँ, शक्ति का प्रतीक है। क्लियर है जी हाँ। और ये जो शक्ति का प्रतीक है ना, मर्द, मर्द शब्द शक्ति का प्रतीक है। लोगों ने, ठीक है, पुरुषों ने ले लिया, वो एक पुरुषों का जो ये टाइटल है मर्द, ये एक शक्ति का प्रतीक है। अंग्रेजों ने सच में बताओ ना तो इसे जेंडर बेस ना लेकर शक्ति के प्रतीक के रूप में बोला कि इस पूरे इस वीर भूमि में ये सोई हुई अकेली मर्द है, शक्ति के प्रतीक के रूप में लिया गया। किनको? रानी लक्ष्मीबाई को। फिर हम देखेंगे आगे अरुणा आसफ अली, उसके बाद सुनीति के बारे में आपने सुना होगा। फिर ऐसे ही आगे चलेंगे हम तो हमें एनी बेसेंट दिखेंगी जिनका कंट्रीब्यूशन बहुत ज़्यादा था, सरोजिनी नायडू दिखेंगी, ठीक है, बहुत से हमारे फ्रीडम फाइटर्स हैं, उनकी वाइफ हैं, उन लोगों ने भी काफ़ी ज़्यादा पार्टिसिपेट किया था हमारे फ्रीडम मूवमेंट में। लेकिन इस आंदोलन में ये सब देखने के बाद फिर अचानक से मुझे कुछ ये देखने को मिलता है, ठीक है, जिसके बारे में मैं चर्चा करूंगा, क्लियर है, और हर एक चीज़ आपसे आज एक्सप्लेन करूंगा दिल खोल के। चलिए, तो उसके पहले आप सभी लोग ज्वाइन कर लिए हैं, ठीक है, कुछ लोग लेट आते हैं कि सर थोड़ी देर, तो भाई मैं देखो बहुत देर तो एडवर्टाइजमेंट नहीं करता हूँ, थोड़ी बहुत सारी चीज़ें तो हम लोग करेंगे, ठीक है। अब क्या करते हूँ, इसलिए आ जाया करिए टाइम पे, क्लास ज्वाइन कर लिया करिए, ज़्यादा अच्छा होगा। देखें बच्चों, मेरा रेफरल कोड है DEEPAK1, ठीक है, और कोड यूज़ करने के बाद आपको यहाँ पे टेन परसेंट, लेकिन आज अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो ट्वेंटी परसेंट। तो इसके अलावा मेरी पर्सनल मेंटरशिप भी आपको, ठीक है, मिलेगी। इसके अलावा आज लास्ट डेट है बेटा ट्वेंटी सिक्स अगस्त, अगर आज आप सब्सक्राइब करते हैं प्लस वाले तो आपको नोट्स मिलेगा, ठीक है, वरना फिर ये नोट्स कल से केवल आइकॉनिक वालों को ही मिलेगा, जो आइकॉनिक Subscription लेंगे उनको नोट्स मिलेगा। UPSC CSE बैचेस जो है ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त से कल से स्टार्ट हो चुके हैं, तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। आप ईएमआई पे भी, ठीक है, जो क्या कहते हैं कोर्स हैं वो ले सकते हैं। जी हाँ, आ गया, मैं आ गया, ठीक है जी, क्लियर। चलो <laughs> स्टार्ट करें, रेडी हैं आप सभी? एक सेकंड, चेयर में इधर कर दूं। हाँ जी, समझ में आया जो मैंने आपको बोला, ठीक है, जो अब तक समझाया। एक बहुत बड़ी बात है जो एक लगता है कि जब हम इस चैप्टर को पढ़ते हैं तो हमें जाननी चाहिए, ठीक है। उसी के बाद बस मैं यहाँ से कंटिन्यू करना चाहूँगा। हमने इतनी सारी चीज़ें, ये क्या हमें किताबों में मिलता है, लेकिन जब हम असल ज़िंदगी में आते हैं ना, अपनी रियल लाइफ में, तो हमें कुछ ऐसा देखने को मिलता है। क्या मैं गलत तो नहीं हूँ? क्या ये ये अगर प्रैक्टिकल लाइफ में देखें, किताबों से हटकर दुनिया देखें, तो मुझे कुछ समाज इस प्रकार से दिखता है, खासकर भारतीय समाज। मैं इस समाज में रहा हूं तो मैंने इस समाज को बहुत अच्छे से देखा है। और ये एक ऐसा टॉपिक है, indian society का टॉपिक, कभी किताब कॉपी से नहीं, आपको बहुत सारे पॉइंट अपने दिमाग में रहते हैं कि हाँ आपने अपने चारों तरफ ऐसा देखा होगा। तो हमारा समाज कुछ इस तरह दिखता है। फिर कभी-कभी हमारा समाज कुछ इस तरीके से भी दिखाई देता है, जहां पे डोमेस्टिक वायलेंस है, ठीक है, क्लियर है महिलाओं के लिए। उसके बाद फिर देखेंगे यही समाज जो है हमारा, ठीक है, यही समाज कभी ऐसा देखने को मिलता है। ये 16 दिसंबर की घटना थी दिल्ली की, ठीक है, लोग कहने पे मजबूर हो जाते हैं कि Nirbhaya is my daughter too, ठीक है। ये वही एक समाज है हमारा भारतीय समाज, जहां पे रानी लक्ष्मीबाई, अरुणा आसफ अली, एनी बेसेंट, ठीक है, इतने लोगों ने भागीदारी दी थी। वहां पे किसी एक दूसरे व्यक्ति को बोलना पड़ रहा है Nirbhaya is my daughter too. मतलब इतनी सेंसिटिव एक, एक जो समय का जो समय हो गया था कि लोगों को बोलना पड़ा, लोगों को टेंशन हो गई। अब लोगों ने दिल्ली अपने बच्चों को भेजना छोड़ दिया पढ़ने के लिए। एक प्रॉब्लम ये भी देखने को मिलता है। फिर कभी-कभी आप देखेंगे वर्क स्पेस पे भी प्रॉब्लम इस पर, इस प्रकार से देखने को मिलते हैं। और इस प्रकार से हमारे समाज में अगर देखेंगे तो एक लंबे समय से, बहुत लंबे समय से, चाहे वर्क प्लेस पे हो विमेन के साथ में एक्सप्लॉयटेशन, चाहे वर्क प्लेस ना हो डोमेस्टिक एक्सप्लॉयटेशन हो, मतलब मेरी बात समझिएगा, गर्भ जहां पे नौ महीने एक माँ बच्चों को जन्म देती है, अगर उसी गर्भ में ना एक लड़की है जिसका जन्म नहीं हुआ है, यही हमारा समाज है जो उसे जन्म से पहले मारना चाहता है, इस दुनिया में आने से पहले मारना चाहता है। यही वो समाज है जो जन्म लेने के बाद एक छोटी सी मासूम सी बच्ची को, कई जगह कल्चर है, कई जगह हम मतलब कल्चर नहीं कह सकते, कई जगह ऐसा ट्रेडिशन देखने को मिला है कि दूध में डुबो के मार देते हैं, पत्थर पे पटक देते हैं, नदियों में फेंक देते हैं। ये भी तो भारतीय समाज है। और इसी भारतीय समाज में अगर देखने को मिलेगा, ठीक है, तो देखेंगे कि उस गर्भ से लेकर, मैं क्या कहना चाहता समझेंगे, उस गर्भ में भी वो जो एक बच्ची है वह सुरक्षित नहीं है। और मुझे लगता है तो जिस दिन उस इस संसार में वो अपनी माँ के गर्भ में आई है, तब से मुझे तो लगता है कि वो चैलेंज लेना शुरू कर चुकी है। भरोसा नहीं है कि इस दुनिया को देख पाएगी कि नहीं देख पाएगी। चलो मान लिया कि देख भी पाएगी, तो क्या देखने के बाद में जिंदा रह पाएगी? चलो मान लिया जिंदा भी रह पाएगी, तो क्या अपने घर से जब दूसरे घर में जाएगी तो क्या वहां पे लोग जीने देंगे? चलो मान लिया कि जीने देंगे, क्या वहां से वर्क प्लेस पे जाएगी तो क्या वहां पे हरासमेंट नहीं होगा? चलो मान लिया वहां पे हरासमेंट नहीं होगा, अच्छा क्या जब वह बच्चों अपने बच्चों मतलब बड़ा करेगी, ठीक है, उन्हें रोजगार देगी, बच्चे बड़ी जगह पे जाएंगे, क्या वो बच्चे अपनी माँ को अलग नहीं करेंगे? चलो मान लिया वो भी नहीं करेंगे। क्या आपने सुना है शाहबानो केस? ठीक है, क्या शाहबानो केस आपने सुना है? क्या उम्र थी उनकी, क्या उनका अधिकार नहीं था? लेकिन क्या यही पैट्रियार्कल सोसाइटी ने उनके अधिकार को उनसे वंचित रखा? क्या इसी पैट्रियार्कल सोसाइटी ने शाहबानो केस को अलग देखो तो बहुत अलग लगता है, लेकिन मैं कहता हूं कि जब से उस इस दुनिया में वो आ रही है बच्ची, और तब से लेकर जब तक वह वृद्धा, जब तक इस दुनिया को छोड़कर नहीं जाएगी, हर एक कदम पे, हर एक दिन, हर एक समय उसके साथ में चैलेंज है। आप में से बहुत से लड़के भी होंगे क्लास में, मतलब मैक्सिमम तो लड़के ही होंगे। क्या अपना घर छोड़ के दूसरे के घर में रहना पसंद करोगे कितने समय तक? पराओ परायों को अपना करना, अपना कर पाओगे? नहीं। बचपन से डेवलप किया जाता है, लेकिन उस डेवलपमेंट के साथ में अगर इतना त्याग कर रहा है कोई, तो क्या त्याग के साथ में ये सही है?
क्या इस सेक्रीफाइस के साथ में ये सही है? बिल्कुल नहीं है। तो ये जो टॉपिक है विमेन स्टेटस और इश्यूज ऑफ द विमेन, ये दो टॉपिक में मैं कवर करूंगा। आज मैं बात करूंगा status of women in India और कल मैं बात करूंगा इश्यूज, ठीक है, of the women in India, ठीक है, दो पार्ट में, ठीक है, यहाँ पे मैं डिस्कस करूंगा। तो सबसे पहले हम चलते हैं ट्रेडिशनल सोसाइटी में। क्या पूछ रहे हैं आप? हाँ बेटा, डेली रहती है एक बजे। चलो इसकी बात करेंगे, अब आए हो पढ़ने तो सारे शब्दों के आंसर मिल जाएंगे, रुको तो एक बार, ठीक है। चलो देखिए, status of women in India, clear. तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे, इस लेक्चर को मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है, ठीक है, तीन के चार पार्ट में डिवाइड किया है, ठीक है। चार पार्ट में पहले पार्ट में मैंने इसी आज के session को, एक तो मैं बात करूंगा स्टेटस की, मतलब status of women in India like ancient, ठीक है, मेडिवल, मॉडर्न, ठीक है। फिर दूसरा मैं डिस्कस करूंगा कि विमेन को लेकर सोशल कंटेक्स्ट क्या है, ठीक है। तीसरा मैं डिस्कस करूंगा विमेन का रोल फ्रीडम मूवमेंट में क्या था, ठीक है। और चौथा मैं डिस्कस, डिस्कस करूंगा stereotype like conservative society and women. ये चार पार्ट में आज डिस्कशन होगा, चलेगा? ठीक है। हाँ बेटा, इसी चैनल पे इसी समय प्लेलिस्ट अवेलेबल है, पुराने लेक्चर देख लीजिए। और यहाँ पे इतने पॉइंट आज के लेक्चर में मैं कवर करूंगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला, इन द ऋग्वैदिक सिविलाइजेशन। बेटा ऋग्वैदिक सिविलाइजेशन में हम सबने देखा है कि जो विमेन है, ठीक है, जो महिला है, उसका स्टेटस अच्छा था। क्यों? एक कुल में शादी होती थी, एक परिवार की बात थी, चाचा फूफा मौसा वही लोग हैं, एक ही परिवार की बात है, तो बेटी को पर्दा प्रथा करने की जरूरत नहीं है। एक ही परिवार में शादी होगी तो पर्दा प्रथा की आवश्यकता नहीं होगी। एक ही कुल में शादी करना है तो अपने हिसाब से वर भी चुन सकते हैं, इसमें किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं होगी। इसीलिए ऋग्वैदिक सोसाइटी जो था उसमें महिला जो थी, जो विमेन थी या जो फीमेल, ठीक है, उनके अधिकार काफी ज्यादा थे, क्योंकि रहना तो एक ही परिवार में है। इसलिए अगर आप देखेंगे ठीक है, अगर आप देखेंगे तो women enjoyed equal status with men and women like men received education and observed brahmacharya and upanayan was also performed on them. मानते हैं आप क्या? एक तो इक्वल स्टेटस था, ठीक है, और दूसरा विमेन जो थी वो एजुकेशन और ब्रह्मचर्य का पालन और उपनयन का पालन कर सकती थी। उपनयन संस्कार भी होता था, ठीक है, हाँ, जिसे हम कहते हैं ट्विन, ये आ, क्या कहते हैं, द्विज बर्था के नाम से लेते, द्विज बर्थ के नाम से लेते हैं, सॉरी जन्म के नाम से लेते हैं, द्विज, द्विज जन्मा। ब्रह्मचर्य होता है, ठीक है, ट्विन बर्थ कहते हैं। ब्रह्मचर्य होता है जहां पे एक विमेन अगर चाहे तो समाज में बिना विवाह के रह सकती है। क्या आपने कंसेप्ट सुना है खुद से विवाह का? अभी गुजरात में आपने सुना होगा, हमारे ऋग्वेद में परफॉर्म होता था, ठीक है, क्लियर है। हाँ, उसके बाद देखेंगे, ठीक है, हाँ क्लियर है। अब यहां पे देखेंगे कि उनको ब्रह्मचर्य का भी था कि वो ब्रह्मचर्य ऑब्जर्व कर सकती थी, विवाह बिना किए रह सकती थी। पुरुष के बराबर उनके पास शिक्षा का भी अधिकार था और उपनयन का भी अधिकार था। या वेद की शिक्षा भी ग्रहण करती थी, ये वेद पढ़ने का भी अधिकार था। जैसे अगर हम बात करें कुछ वैदिक विमेन की, तो घोषा, अपाला, विश्वर, ठीक है, कंपोज द वैदिक हाइम। इन्होंने वैदिक मंत्रों का जो कंपोज है ना, मतलब वैदिक मंत्रों को कंपोज भी किया है। In the age of Upanishad, Upanishad के समय अगर हम देखें तो there were women like the Gargi and Maitreyi, ठीक है, तो गार्गी और मैत्रेयी उपनिषद के समय भी, भी में इन लोगों ने उपनिषद लिखना अलग बात है, लेकिन आपको मालूम है उपनिषद ने कर्म कांडों को, कर्म कांडों की आलोचना की थी। उपनिषद क्रिटिसाइज द रिचुअल्स, और जब कोई उपनिषद रिचुअल को क्रिटिसाइज करता है, खासकर उसके कंपाइलेशन में गार्गी और मैत्रेयी हैं, तो क्या, क्या आप ब्राह्मणवादी जो समाज है, जो एक कर्मकांड है, ब्राह्मणवादी नहीं कह सकते हम, उसे ये कह सकते हैं कि dominance of the certain community, ठीक है, क्योंकि हमारे यहाँ ब्राह्मण ना सबसे होशियार होते थे। यही ब्राह्मण है हमारे यहाँ जो इतने पढ़े लिखे होते थे, E equal to M C square दिया था कि एनर्जी को ना कोई खत्म कर सकता है ना बना सकता है, ये सारी चीजें, और E equal to M C square दिया था। ये ब्राह्मण हमारे साइंटिस्ट बोले जाते थे उस समय लोग, क्योंकि उनका सतगुण होता था। ब्राह्मण एक्चुअल में सतगुण वाले होते थे, जिनकी बुद्धि बहुत ज्यादा होती थी। वही उपनिषद ने क्या किया कि जो उन सोसाइटी में जो प्रॉब्लम्स आई थी, जो कर्म कांड आए थे, उनकी आलोचना की। वो आलोचना करने में महिलाएं भी हैं, तो आप समझ सकते हैं कि कितना अधिकार था उनके पास में।
क्लियर है? उसके बाद आगे देखते हैं, when when women could own property and widows could remarry, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे वो अपनी संपत्ति भी, अपने संपत्ति पे उनके अधिकार भी होते थे, ठीक है, और दोबारा विवाह भी कर सकते थे, ठीक है। अगर कोई विडो है, पति की मृत्यु के बाद में पत्नी को अधिकार, मतलब जो विमेन है उसको अधिकार था दोबारा विवाह करने का, विडो रीमैरिज अलाउड था। और ओन प्रॉपर्टी, ठीक है, अपनी खुद की संपत्ति रखने का भी अधिकार हमारे यहाँ समाज ने दे रखा था। लेकिन फिर क्या होता है आगे देखेंगे, कुछ और पॉइंट देख लेते हैं फिर आगे बढ़ते हैं। They were not secluded from men and could freely participate in the public life, ठीक है। उन्होंने ना तो पुरुषों के साथ कंपेयर करना था ना पुरुषों से हटाकर, ठीक है, लेकिन participate in the public life, clear है। और फ्रीली पार्टिसिपेट करते हैं कहां पे, पब्लिक लाइफ में। They enjoyed the freedom of choice in marriage and settled their own marriage, ठीक है। अब देखेंगे यहां पे आप देखेंगे तो ये फ्रीडम ऑफ चॉइस, ठीक है, बताइए विवाह करने का भी अधिकार था, अपने हिसाब से स्वेच्छा से वर चुन सकते थे, स्वयंवर देखा होगा आपने, ठीक है। And settled their own marriage. अब देखो वर चुनने का मतलब ये मत सुन लो कहीं से भी पकड़ लाते थे कि नहीं हम पापा, ठीक है, I fall in love with that person, ठीक है, I am going to marry with him, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा नहीं होता था। समाज कभी भी इतना नरम नहीं रहा है <laughs> जो आप कभी सोच लेते हो अपनी इमेजिनेशन में, इतना नरम था समाज। स्वयंवर होता था, स्वयंवर में आपको चॉइसेस दिए जाएंगे और मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, चार ऑप्शन है, आपको उनमें से एक फाइंड आउट करना होगा, तो बस इतना होता था, ठीक है। हाँ, उसके बाद देखेंगे, ठीक है, सेटल्ड देयर ओन मैरिज, ठीक है। उसके बाद देखेंगे मोनोगैमी वाज जनरल रूल, ठीक है, मोनोगैमी तो था but polyandry and sati were unknown. और पॉलीएंड्री सती जो था ना वो अननोन था, मतलब समाज में उसके बारे में बहुत जानकारी ऋग वैदिक में तो देखने को नहीं मिलती, यहाँ पोस्ट वैदिक में देखने को मिलेगी, लेटर वैदिक में, लेकिन ऋग्वेद में देखने को नहीं मिलेगी। और यहाँ पब्लिक लाइफ का मतलब ये था सभा और समिति, ठीक है, सभा समिति में पार्टिसिपेट कर सकती थी, ये आपने एंशिएंट हिस्ट्री में मुझसे पढ़ा होगा। फिर देखेंगे लेटर वैदिक, लेटर वैदिक का टाइम आया, और जब लेटर वैदिक का टाइम आया तो इनकी कंडीशन जो हुई थी वो डिक्लाइन हुई थी, ठीक है। अब जो डॉटर है came to be regarded as curse, ठीक है, अब डॉटर को कर्स मान लिया गया। However, however women still participated in public life, ठीक है, लेकिन अभी भी विमेन जो है वो पार्टिसिपेट कर सकती थी पब्लिक लाइफ में, लेकिन आप समझ रहे हैं चैलेंजेस शुरू हो गए, क्योंकि बच्ची के जन्म ने ही उसको अभिशाप मान लिया, समाज बदल गया यहां से।
और ये जो चेंज आया सोसाइटी में, इसी चेंज ने सोसाइटी में वुमेन तो पार्टिसिपेट करती थी, लेकिन क्या जहां पे एक बच्ची के जन्म को अभिशाप माना जाता है वहां पे उसको फ्रीली मूव करने दिया जाएगा समाज में? मान सकते हो क्या? नहीं। ठीक है, क्लियर है। They were denied the right of inheritance and the end of ownership of property. ठीक है, उन्होंने उनको राइट ऑफ इनहेरिटेंस डिनाई किया गया था, मतलब आपको अपने पिता की संपत्ति में अधिकार नहीं मिलेगा। ठीक है, आज होता है समाज में, वो अलग बात है, कानून है हमारे पास तो लोगों के यहाँ इसीलिए कला की वजह भी बन जाती है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि महिलाओं को संपत्ति में अधिकार दिए जाते हैं। ठीक है, उसके अलावा देखेंगे ऑफ ओनरशिप ऑफ प्रॉपर्टी, ठीक है, और ना तो प्रॉपर्टी पे ओनरशिप दिए जाते हैं, ये दोनों problem. They continue to have उपनयन, वो अभी भी उपनयन संस्कार परफॉर्म करते थे। मिला लीजिएगा लेटर वैदिक ऋग वैदिक में क्या चेंज है। ठीक है, उपनयन संस्कार and received education and worked as teacher. ठीक है, एजुकेशन रिसीव कर सकते थे, शिक्षा की प्राप्ति कर सकते थे, और शिक्षा की प्राप्ति करने के बाद बीएड करके टीचर बन सकते थे। मतलब उस समय मतलब वेदों की शिक्षा दे, मतलब वेद नहीं, ठीक है, दूसरे ग्रंथों की शिक्षा दे सकते थे। Inter marriages between Brahmanas and Kshatriyas were not unknown. और उस समय इंटर मैरिज होता था, लेकिन केवल ब्राह्मण और क्षत्रिय में अपर कास्ट में देखे जाते थे, लोअर कास्ट से और अपर कास्ट में बहुत कम देखे जाते थे। और अगर कभी हो जाता था तो अलग अलग प्रकार के श्राप होते थे, उसमें अलग अलग प्रकार की उसमें समस्याएं थी। आपने देखा होगा मैरिज में अनुलोम, ठीक है, प्रतिलोम सुना होगा, मैंने आपको पढ़ाया था। क्लियर है जी हाँ। उसके बाद देखेंगे ड्यूरिंग द बुद्धिस्ट एज. अब ये एंशिएंट की क्लास नहीं है, ये सोसाइटी की क्लास है, मैं बस आपको कनेक्ट कर रहा हूं। बुद्धिस्ट एज में क्या था, women were not denied learning. ठीक है, महिलाओं को कभी भी शिक्षा प्राप्त करने से, सीखने से कभी डिनाई नहीं किया गया। They took an active part in the public life, और पब्लिक लाइफ में इनको एक्टिवली पार्टिसिपेट करने दिया गया, but did not enjoy the right of Vedic studies. ठीक है, लेकिन उन्हें वेद वेद पढ़ने के अधिकार नहीं थे। अब ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि बुद्धिज्म जो है ना, वो हमारे यहाँ पे पीरियड माना जाता है सेकेंड अर्बनाइजेशन का। ठीक है, हाँ। और बेटा जो सेकेंड अर्बनाइजेशन होता है वहां पे कैपिटलिज्म आता है। ठीक है, हाँ। और पूंजीवाद किसको बेस मानता है? टैलेंट को। भाई साहब टैलेंट है तो आप आगे जाओगे, टैलेंट नहीं होगा तो आप पीछे रहोगे। इसी टैलेंट ने हमारे यहाँ पे, ठीक है, इसी टैलेंट ने हमारे यहाँ पे एक्टिव पार्ट पब्लिक लाइफ में देखने को मिलता है। ठीक है, और वुमेन कैन परफॉर्म, ठीक है, दे कैन लाइक वो बिजनेस भी परफॉर्म कर सकते हैं, वो व्यापार भी कर सकते हैं, उनमें किसी प्रकार की रोक टोक नहीं थी। फिर आता है गुप्ता एज।
क्लियर? हाँ, और जब गुप्ता एज आता है, ठीक है, तो वहां पे आप देखेंगे dowry as an institution emerge in this period. देखिए दहेज प्रथा आ गई, क्लियर है, एमर्ज इन दिस पीरियड। कल मैंने प्लस के लेक्चर में बताया था, आज आप लोग को भी बता देता हूँ। खैर आप में से जो बच्चे आ, में से पहले पढ़े होंगे, ठीक है, उनको मालूम ही होगा, ठीक है, फिर भी मैं कनेक्ट करने की कोशिश करता हूँ, ठीक है, एक अच्छा कनेक्शन आपके साथ डेवलप हो जाए। मुझे लग रहा है आज की क्लास की लंबी ना चली जाए। देखो भाई, भारत, क्लियर है। अब इस भारत में क्या मौर्य जब तक थे तब तक तो पूरा दक्षिण भारत से लेकर पूरा ये मौर्य के अधिकार में था, ठीक है, क्लियर है, मौर्य के अधिकार में था। लेकिन अगर आप देखेंगे, ठीक है, तो हमारे यहाँ पे जब मौर्य खत्म हुए तो पूरा भारतीय समाज छोटे छोटे पार्ट में बढ़ गया। जैसे सातवाहन आ गए, शुंग वंश आ गए, ठीक है, साकाज आ गए, पार्थियंस आ गए, कुषान्स आ गए, मतलब इंडिया में बहुत सारे वंश भी आ गए। और भारत जो था वो छोटे छोटे कई सारे वंशों में बढ़ गया। अब जरा अब जरा बताएंगे कि अगर हमारे यहाँ पे रूलर जो है, ठीक है, ठीक है, not powerful, not much powerful, ठीक है, हाँ, टू रूल, ठीक है, अलोन इन द सोसाइटी, जो रूलर है वो इतना पावरफुल नहीं कि पूरे भारत पे रूल कर सके, तो क्या वो रूल करने के लिए फ्यूडलिज्म लाएगा? बताइए, क्या वो फ्यूडलिज्म लाएगा? फ्यूडलिज्म मतलब लोकल लोकल रूलर्स को लाएगा, छोटे स्मॉल लोकल रूलर्स। और स्मॉल लोकल रूलर्स से क्या कहेगा, तुम अपने अपने क्षेत्र पे राज करो, हम तुम्हारे राजा होंगे, तुम हमें टैक्स दो और हम तुम्हारी हेल्प करेंगे, हम अपनी आर्मी लाएंगे और हम कहीं जाएंगे तो हम सब मिल के लड़ेंगे। तो जो स्मॉल लोकल रूलर्स थे ना, ये रहते कहाँ थे? रूरल इंडिया में, ठीक है। और उस समय जितने अर्बन सेंटर थे सब जगह बुद्धिज्म प्रमोट था। क्या प्रमोट था बेटा? बुद्धिज्म। तो बुद्धिज्म ने कहीं से भी ना सनातन को वो वो डेवलपमेंट नहीं दिया था जो था उस समय, क्योंकि समाज में बहुत सारे चैलेंजेस भी आ गए थे। इस चैलेंजेस के बाद में क्या हुआ कि जब ये रूरल रूरल जो इलाके के जो स्मॉल लोकल रूलर्स थे ना, जब ये पावर में आए, ये पावर में आए तो इन इन लोगों ने, क्योंकि जब आप रूरल इंडिया पावर में आ जाता है तो यहाँ पे एक व्यक्ति बैठा हुआ है जो सबसे पावरफुल है, जिसने सोसाइटी में उस समय प्रॉब्लम क्रिएट की थी लेटर वैदिक पीरियड में, ठीक है। हाँ, अब वो जो खास कम्युनिटी है वो यहां से राइज कर गई, ठीक है, क्लियर है? क्योंकि हम ना तो ब्राह्मण बोल सकते उनको, पुरोहित भी नहीं बोल सकते पूरी तरीके से, क्योंकि ब्राह्मण के ब्राह्मणों में एक ज्ञानी भाग होता था जो ज्ञान की बात करते थे, और एक भाग वो होता था जो कर्मकांड करके अपना जीवन यापन चलाते थे। तो जो कर्मकांड वाले लोग हैं ना, वो कहां पे थे आपके रूरल सोसाइटी में, and they rose their status in the rural society. अब जब वो ग्रामीण क्षेत्र से अपने आप को राइज करते हैं, जब उनका डेवलपमेंट होता है, क्लियर है? हाँ, जब ग्रामीण क्षेत्र में फ्यूडलिज्म मतलब सामंतवाद हिंदी में कहते हैं, तो जब ये ग्रामीण क्षेत्र से राइज होते हैं तो क्या अब वो भी राइज करेंगे पुरोहित वर्ग राजा के संरक्षण में? और राजा के संरक्षण में जब पुरोहित वर्ग आएगा और जब बड़े बड़े शहर की जगह कई शहर आ जाएंगे जो उनके डोमिनेंस में होगा, और फिर उसी में से एक जाति जो वैश्य है, क्या है? वैश्य है, वो राजा बनना चाहता है। अब वैश्य को राजा बनने के लिए दो दो लोगों से एक्सेप्टेंस चाहिए थी। एक चाहिए थी उस समय सोसाइटी में ब्राह्मण से और एक क्षत्रिय से। तो ब्राह्मण ने तो सपोर्ट किया, राइज कर गए, और उस समय गुप्त साम्राज्य जो आया वो हमारे इंडिया में आ गया। लेकिन गुप्त साम्राज्य के साथ में पैट्रोनिज्म ऑफ पुरोहित प्रीस्ट क्लास वो भी आ गया। ठीक है, प्रीस्ट क्लास। ठीक है, एक बार फिर से मैं क्लियर कर रहा हूं, उच्च जाति में ब्राह्मण वर्ग में वो भाग जो जीवन यापन के लिए कर्मकांड पे निर्भर था। क्लियर है? अब यहां से प्रीस्ट क्लास आ गया। अब बेटा ये जो प्रीस्ट क्लास है ना, ये यहां पे डेवलप हुआ, और माना जाता है कि इस प्रीस्ट क्लास ने फिर शुरू किया हमारे यहां पे सबसे पहले टेम्पल बनाओ। ठीक है, क्लियर है? रिचुअल शुरू हुए। ठीक है, और जैसे रिचुअल टेम्पल सब शुरू हुए, लेटर वैदिक टाइम आपस में वापस आने लगा। बुद्धिज्म ने जो कंट्रीब्यूशन किया था सब फेल होने लगा, लेटर वैदिक डेवलपमेंट होने लगा, और फिर से विमेन की कंडीशन क्या हो गई, खराब हो गई। अब जब विमेन की कंडीशन इतनी खराब हुई पूरी तरीके से कि जैसा कि हम यहाँ पे देख सकते हैं कि डाउरी आ गया, मतलब दहेज प्रथा शुरू हो गई। ठीक है, widows could not remarry again. ठीक है, जो जो विधवा मतलब जिनके पति की डेथ हो जाती थी उनको दोबारा, ठीक है, विवाह के अधिकार नहीं थे। They had to spend a life in the penance of the austerity, उनको कष्ट भरा जीवन जीना होता था। ठीक है, उबला खाना खाना पड़ता था, बाल छील दिए जाते थे, सफेद रंग का कपड़ा पहनना पड़ता था और जमीन पे सोना पड़ता था। चटाई सुना है, मैट, चटाई लेके जमीन पे सोना पड़ता था, बाल छील दिए जाते थे। उस समय बाल विवाह भी होता था और बाल विवाह बहुत छोटे पे कर दिया जाता था। ठीक है, आठ साल, दस साल, बारह साल। और मान लीजिए कि अचानक कोई कॉज डेथ हो गई पति की, तो बाल विवाह है, अभी लड़की अपने घर में रह रही है लेकिन बाल विवाह हुआ है, तो भी उसको पूरा बाल छील देंगे, सफेद कपड़ा पहना देंगे, जमीन पर रहना पड़ेगा। उस बच्ची का क्या दोष था जिसने अपने अधिकार से अपना वर भी नहीं चुना था।
जिसकी शादी उस समाज में उसके माता पिता के द्वारा की गई थी और सडन डेथ हो गई पति की, बल्कि वो रहते भी नहीं थे साथ में, बाल विवाह हुआ था, ठीक है। नॉर्मली होता था चौदह वर्ष के बाद में ससुराल जाते थे, ठीक है। आपने सुना होगा एक देसी टर्म है गांव में स्तर पे, गौना होता था चौदह वर्ष की आयु में, उसके पहले नहीं होता था। जमीन में सोना है, चटाई बिछा के सोना है, ये हालात हो गए थे। उसका, उसका, उस, उसकी कोई गलती थोड़ी ना थी, लेकिन समाज ऐसा हो गया था कि समाज ने बोला नहीं, you have to live in the austerity, आपको कष्ट भरा जीवन जीना पड़ेगा, क्योंकि पति की मृत्यु के पीछे उसी को जिम्मेदार मान लिया जाता था। Sati became popular in the seventh century AD, ठीक है। और सेवेंथ सेंचुरी में धीरे धीरे वही गुप्ता पीरियड के बाद में जब गुप्ता पीरियड डिक्लाइन हुआ और थोड़ा डेवलपमेंट हुआ और बाकी डेवलपमेंट शुरू हो गए, डाउरी शुरू हुआ, सब शुरू हुआ, अब सती परफॉर्म होने लगा। पहले सती सिंबल में होता था, क्या होता था? सिंबल में। सिंबॉलिक मतलब समझते हैं, सिंबल था, प्रतीक के रूप में माना जाता था, रियल में नहीं होता था। बाद में सती रियल में होने लगा। मेरे मतलब बहुत पुरानी घटना नहीं है, शायद 89 की घटना है। यूपी में एक प्लेस है बांदा, सुना है आपने? बांदा, आंखों देखी घटना है, कुछ जान पहचान के लोगों की, ठीक है, मैं बताना चाहूंगा, मैं खुद चौंक जाता हूं कि क्या सही है। 89 के आसपास की घटना है। बांदा में एक मंदिर है, सती मंदिर, बहुत फेमस है। एक क्षत्रिय घर का लड़का, नौजवान लड़का, शायद उम्र होगी चौबीस चौबीस साल, मृत्यु हो गई, सडन डेथ हो गई किसी कारण से। और सती परफॉर्म नहीं किया जा रहा था, समझिएगा समझिएगा, गहराई में जाके समझिए, सती परफॉर्म नहीं हो रहा था। जब उसको जलाया जा रहा था तो ऐसा बोला जाता है, कुछ लोगों ने ऐसा बोला जो कि मानते हैं, सती मंदिर आज भी है बांदा में। एक उसकी, उनकी, उनकी जो, उसकी जो पत्नी थी उसकी आयु बहुत कम थी, शायद 22 साल 20 साल थी उसकी आयु। एक लड़की थी 20-22 साल की, अभी विवाह हुआ था, विवाह होने के कुछ ही दिन बाद पति की डेथ हो गई थी। कुछ दिन बाद, ना कोई लगाव है ना कुछ है, ठीक है, लेकिन मालूम ना ऐसा लगाव कैसे, वो घर से भाग के आई। वो बोलते हैं कि एक नदी है बांदा में बहती हुई, नदी के किनारे सती माँ का मंदिर है, नदी के ऊपर चलती हुई चली आई, नदी में, नदी में नीचे नहीं चल कर रही थी नदी में। भगवान जाने कैसे हो सकता है। कुछ ऐसे लोग हैं मेरे पास जो लाइव बताते हैं कि उन्होंने देखा है कोई नदी पे चल के आ गई और नदी पे चल के आके वो चिता पे बैठ गई, खुद को सती कर लिया। तब से सती का मंदिर बन गया, उसमें बहुत दूर दूर से लोग आते हैं देखने। आज भी मेला लगता है, बहुत दूर से कई चार पांच स्टेट से लोग आते हैं पूजा करने। ये चीज है, ठीक है। हाँ, अब आप देखेंगे some women did receive higher education, ठीक है। अगर आप गूगल करके देखेंगे तो आपको बहुत सारे केस देखने को मिलेंगे, ठीक है।
हाँ, some women had receive higher education, ठीक है, कुछ महिलाओं के पास में हायर एजुकेशन थे, like Lilavati in arithmetic and Khana in astronomy. तो ऐसा नहीं है कि शिक्षा का अधिकार चला गया था, कुछ कुछ परिवार के लोग थे जो हाँ चाहते थे कि हमारे बच्चे पढ़ें, और जिनके अंदर हट होती है, हट मतलब समझते हैं जिद, वो कुछ भी कर सकता है, समाज कैसा भी हो। यस बेटा, इट इज रियल, मैं कोई मजाक थोड़ी ना कर रहा हूँ। आप गूगल करके देखिए ना, गूगल करिए। मुझे तो देखो, मुझे क्या होता है ना, हाँ देखो उल्लास को मालूम है, मतलब कई लोगों को मालूम है। मुझे क्या है, मुझे ये यकीन नहीं होता कि कोई नदी पे चल के आ जाएगा। हाँ ये यकीन होता है कि सती, लेकिन वहां के कुछ लोग बोलते हैं कि नदी पे इसीलिए माँ के रूप में पूजा होती है, ठीक है। चलिए, during medieval age, in this period female infanticide, मतलब जैसे ही मध्यकाल आता है तो ये तीन पीरियड पहले आप बताइए, क्लियर हुआ आपको? ऋग्वैदिक समाज, later Vedic, Buddhist, during Gupta age, ठीक है। अब मेडिवल एज में आ गए। अब मेडिवल एज में क्या हमारे यहाँ पे इस्लाम का इन्वेजन आ चुका था और हमने दिल्ली सल्तनत, ठीक है, दिल्ली सल्तनत और मुगल का रूल देखा है। In this period female infanticide, child marriage, parda, jauhar, sati and slavery were the main social evils affecting the position of women. जौहर के बारे में तो आपने सुना ही होगा, चाहे पृथ्वीराज चौहान की पत्नी हो, एक साल जीवन बिताया था केवल पति के साथ में, एक साल जीवन, लेकिन कहते हैं ना कि वीरांगना की तरह, ठीक है, आत्मदाह कर लिया। चाहे आप रानी पद्मिनी की बात करें तो हमारे जौहर के बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं जो लाइफ जो लोगों ने लिखे हैं, बल्कि सत्य भी है, ठीक है। तो जौहर होता था, पर्दा प्रथा था, ठीक है, पर्दा प्रथा राजपूतों में और इस्लाम में भी था। सती बहुत तेजी से परफॉर्म होने लगा था, चाइल्ड मैरिज था, फीमेल इन्फेंटिसाइड था। The birth of daughter was considered bad luck, और अगर किसी के घर में, ठीक है, पुत्री का जन्म हो जाए तो बैड लक मान लेते थे। भाई हमारी तो दो, दो बहनें हैं, <laughs> हमारा एक दोस्त है, उनके घर में एक भी बहन नहीं है। मैं आपको बात बताऊं, उनकी माता जी हैं, ठीक है, अब एक भी बहन नहीं है, दो भाई हैं वो, घर में कोई बहन नहीं है। वो अपने ऊपर मत लेना, मैं तो जो लाइफ रियल लाइफ से एग्जांपल लाता हूँ मैं वही आपके साथ शेयर करता हूँ। मैं किताब की एग्जांपल कम यूज करता हूँ, रियल लाइफ ज़्यादा लेके आता हूँ, इसलिए आप शायद ज़्यादा महसूस कर पाते होंगे टॉपिक को। उनके बड़े बेटे का विवाह हुआ, भगवान ने लगातार दो बेटियाँ दी, उनकी माता जी का बीपी बढ़ता रहता है। घर में दूसरी बेटी के टाइम में उनके बड़े बेटे को चक्कर तक आ गया। मैंने कहा क्या समाज, ठीक है, मतलब एक्चुअली इसके पीछे रीजन ये नहीं है, रीजन है कि लोगों अभी भी समाज में आप कितना भी पढ़ लो, बहुत अच्छी जॉब में, सरकारी नौकरी में है, लेकिन चक्कर आ गया, बताइए।
ये ऐसा कौन सा अपशगुन हो गया था? लेकिन समाज ऐसा बटा हुआ है ना कि ये नहीं जानते कि आज एक श्रुति शर्मा है, समाज नहीं जानता कि आज एक गामिनी सिंगला है, समाज नहीं जानता है कि आज एक, ठीक है, सृष्टि देशमुख है, समाज ये नहीं जानता। समाज क्या, हम नहीं चाहते ना कि हम आगे कर पाएंगे, नहीं, चैलेंजेस देख लेते हैं। वो दहेज का बोझ दिखने लगता है, उत्तर भारत में दहेज का बोझ दिखने लगता है, ठीक है, ये तो मैंने देखा है, उत्तर भारत में दहेज का बोझ अपने आप देखने लगता है। Giving freedom to women was thought of as the predecessors doom. ये देखिए कितना अच्छा शब्द है, याद रखिएगा, ठीक है। ऐसा माना जाता है कि अगर महिलाओं को, देखिए मेरी लाइन जो है ना वो समय के हिसाब से चेंज होगी। जब मैं एंसेंट में विमेन का स्टेटस बता रहा था तो मेरे शब्दों में आप एंसेंट के तड़के को देखेंगे। यहां पे मेडिवल एज है, मध्यकाल है, इस्लाम आ चुका है, तो मेरी भाषा बदल जाएगी। मेरी भाषा में प्रयोग है प्रीडेसेसर्स ऑफ डूम। महिलाओं की स्वतंत्रता कयामत के दिन की पूर्वाग्रह मानी जाती है। मतलब मध्यकाल में तो ऐसा था कि अगर विमेन को आपने फ्रीडम दे दिया तो कयामत का दिन दूर नहीं, कयामत बहुत जल्दी आ जाएगी। और माना तो सब में जाता कयामत आएगी, एक दिन कयामत आएगी, संसार नष्ट होगा। लेकिन मध्यकाल में माना गया कि महिलाओं के अधिकार और कयामत के दिन को बहुत जल्दी ले आएंगे। ठीक है, समझ रहे हैं बेटा? सी सेट में हिंदी इंग्लिश दोनों लिखा रहता है, उसमें लिखना क्या है? सी सेट में तो गोला ही भरना है। गोला भी इंग्लिश में भरा जाता है क्या? इंग्लिश हिंदी में <laughs> गोला गोला भरना है बेटा, इंग्लिश के पढ़ के भर दो या हिंदी के पेपर में दोनों भाषा रहती है। चलो, women were largely uneducated. अच्छा, वो शायद वो पैसेज वाला बात कर रहे होंगे आप, हाँ? ठीक है, वो हेल्प मिल जाती है, डोंट वरी। ठीक है, टेलीग्राम पे संपर्क करिएगा, ये टेलीग्राम है, यहीं पे ये नोट्स मिलेगा। ठीक है, दीपक सर यूपीएससी, ठीक है, हाँ, दीपक सर यूपीएससी मेरा टेलीग्राम है, यहीं पे नोट्स मिलेगा। यहीं पे आप मुझसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके डिटेल में लेके चर्चा कर सकते हैं, कोई डाउट होगा तो। ठीक है, वुमेन वर लार्जली अनएजुकेटेड, पढ़ी लिखी नहीं होती थी, and remained confined to their homes. ठीक है, और उन्हें उनके घर से बाहर निकलने की आजादी भी नहीं थी। ठीक है, हाँ, उसके बाद देखेंगे conservatism, superstition and belief in magic, sorcery, witchcraft were the part of the women's existence. देखिए, कंजर्वेटिज्म, रूढ़िवादी समाज, सुपरस्टिशन, ठीक है, बिलीफ इन मैजिक, ठीक है, जादू टोना, ठीक है, डायन आपने देखा होगा, <laughs> मैं इसका भी एग्जांपल आपको बहुत अच्छा देता हूं। डायन आपने देखा होगा, गांव में, ठीक है, बुरा मत मानिएगा, मैं देखो ना मैं आपको पर्सनली जानता हूँ ना कुछ, मेरे एग्जाम्पल ऐसे होते हैं कि आपने पक्का अपने घर में नहीं तो अगल बगल देखा होगा। गांव में देखोगे आप, जब महिलाओं में कला होती है ना, तो एक ही परिवार में लोग किसी शादी करके आई नई महिला को अगर उसके हाव भाव सही नहीं है तो उसको डायन का रूप देने लगते हैं कि तो जादू टोना करती है, उसके पास मत जाया करो, बच्चों को भेजना बंद कर देते हैं बिना मतलब के, कुछ नहीं देखा है। लेकिन सबसे पहले समाज से तोड़ना है तो इसे कहते हैं हमारे यहाँ पे शिक्षा का स्तर कितना है। देखा होगा कि नहीं देखा होगा? <laughs> अरे सब जगह है बेटा, ये सब जगह है, कोई नहीं रुक सकता, कोई नहीं रुक सकता, सब जगह है ये, सब जगह है ये। क्लियर है? कोई ऐसा नहीं है जिसने ना देखा हो। कभी कभी परिवार, आपके परिवार में कोई होगा जिसको लेकर ऐसा बोला गया होगा, क्योंकि हमारे समाज में ये शिक्षा का स्तर इस लेवल तक गिर गया है। ठीक है, देखेंगे। अब women devotion to her husband, children and home was universally accepted as a positive value. देखिए वुमेन डिवोशन क्या माना गया? Devotion for the husband, devotion for the children and devotion for the home. It was universally accepted. इसे पॉजिटिव वैल्यू माना गया है। अगर ये तीन जगह डिवोशन है तो पॉजिटिव वैल्यू है, अगर ये तीन जगह डिवोशन नहीं है तो निगेटिव वैल्यू हो जाएगा। ठीक है, हाँ बेटा, मैं तो कहता हूं ना कि डायन आएगी रोटी मांगेगी, यहां तक तो ठीक है, घर के लोगों को ही डायन बना देते थे, इतना समाज जबरदस्त था, आप मत सोचिए उसके बारे में। चलिए, ये मेडिवल एज था, आगे समझ में। मेडिवल एज से आज हमारे समाज में बहुत कुछ चल रहा है, आज भी कंटिन्यू है, ये देख रहे हैं आप, ये सारी चीजें कंटिन्यू है। पर्दा, मुझे आज भी याद है, ठीक है, देखो भाई, मैं तो पढ़ाते समय कोई ये बात नहीं कहता हूँ मैं बहुत बड़े घर का हूँ, फलाना धमाका हूँ, हम इंसान हैं। और मुझे आज भी याद है जब मैं पांचवी क्लास में था, अपने घर जा रहा था, खैर बाद में चीज़ें ख़त्म हो गई, तो कहते ना मैं रहता बाहर, मतलब हम पूरी फैमिली बाहर शिफ्ट हो रखे तो अपने गांव जा रहे थे, गांव जा रहे थे तो हम लोग गांव गए, तो क्या है कि भाई गांव में आप देखोगे कभी कभी घर तक आपकी कार नहीं पहुंच पाती है, तो आपको उतर के जाना रहता है। उस समय जीप चलती थी, आपने सुना होगा, ठीक है। हाँ, मैंने इस चीज़ को महसूस किया है। अब हम क्या, दो बहनें, हम, पिताजी माताजी, सब लोग जा रहे घर की ओर।
ठीक है। अब मैं देख रहा हूँ, अच्छा एक बच्चे के लड़के का लगाव जो होता है ना वो माता से बहुत ज़्यादा होता है। तो भी एक तो छोटे भी थे तो माँ के साथ साथ चलना। अब क्या हुआ है <laughs> कि घूंघट ओढ़ के जाना पड़ता है, क्योंकि अगल बगल सब रिश्तेदार के घर होंगे। तो मेरी माता जी ने इतना घूंघट कर रखा था, ठीक है, और घूंघट में से ऐसे हल्का देख रही थी। और मेरी आदत क्या थी, नहीं मम्मी के साथ चलेंगे, हाथ पकड़े ना, बार बार हाथ ऐसे झिटक रही हैं, दूर हट दूर हट। अब हाथ से घूंघट संभाल के देखना भी तो है कि सही चल रहा है कि नहीं चल रहे। और मैं हाथ पकड़े चला जा रहा हूँ, <laughs> मेरे को बार बार भगा रही। मैं भी सोचता था कभी कि भाई ऐसा क्यों, तब उतनी दिमाग थी नहीं, मैंने ठीक है पांचवी क्लास में क्या दिमाग होगा क्या, धीरे धीरे ये चीज़ें खत्म हो गई। आज अगर ये चीज़ें होती तो मैं उस चीज़ को बहुत अच्छे से क्रिटिसाइज करता। मैं ये बता रहा हूँ शायद <laughs> ठीक है, आपको 97 की बात बता रहा हूँ, 98 की बात बता रहा हूँ, ऐसा भी था। <laughs> फिर चलते हैं आगे, ब्रिटिश पीरियड। जब हम ब्रिटिश पीरियड की बात करेंगे तो sati, infanticide, slavery, child marriage, the prohibition of widow remarriage and the lack of women's rights were some of the social problems which attracted the attention of the British Raj and social reforms alike. मानते हैं आप, हमारे यहाँ पे जो सोशल प्रॉब्लम्स थी ना, सती हो गया, इन्फेंटिसाइड हो गया, ठीक है, क्लियर है, सती हो गया, इन्फेंटिसाइड है, स्लेवरी है, चाइल्ड मैरिज है, प्रोहिबिशन ऑफ विडो रीमैरिज है, इन सब के चक्कर में जानते क्या होता था बेटा, क्लियर है? हाँ, इन सब के चक्कर में क्या होता था आ, कि अगर आप देखेंगे तो ब्रिटिश जब आए तो ब्रिटिश ने बोला कि नहीं, हम इस सोशल प्रॉब्लम्स को खत्म करेंगे। ब्रिटिश ने इन सोशल प्रॉब्लम्स की ओर अट्रैक्ट हुए, बेचारे कितने भी बुरे थे इस मामले में बहुत सही थे, भले वो अपने बेनिफिट के लिए कर रहे थे लेकिन इस मामले में थोड़े बहुत तो सही थे, ठीक है, हाँ क्लियर है। कैसे इनको इंडिया का ट्रेडिशनल सोसाइटी तोड़ना था, क्योंकि indian society अगर मॉडर्न होगी, मॉडर्न होगी तो इनके गुड्स बिकेंगे, इनकी वस्तुएं बेची जाएंगी और गुड्स बिकेंगे, indian society मॉडर्न होगी जब ट्रेडिशनल इनका सिस्टम टूटेगा। इसी समय राजा राम मोहन रॉय थे, ठीक है, और Ishwarchandra Vidyasagar, they started agitation for the widow remarriage. आपने देखा होगा सोशल रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट आए, विडो रीमैरिज को लेकर कानून बना दिया गया 1856 में। फिर 1861 में विडो रीमैरिज एसोसिएशन को भी बनाया गया, क्लियर है। और the All India Women Conference was established in January 1927. They concentrated on education and social work among the women. और देखिए ऑल इंडिया विमेन कॉन्फ्रेंस आया 1927 जनवरी में, और इसने विमेन जो सोशल वर्क, ठीक है, रिलेटेड टू विमेन, महिलाओं के बीच में सामाजिक न्याय, ठीक है, समाज सुधार, ठीक है, सामाजिक कार्यक्रम लॉन्च किए गए इस समय। तो क्या हम मान सकते हैं कि ब्रिटिश के आने के बाद से हमारे यहाँ पे कुछ चेंजेस होने शुरू हुए? क्या समाज बहुत जल्दी नहीं चेंज होगा, 100, 200, 300, चार, 400 साल लगेंगे, लेकिन शुरुआत तो हुई। और शुरुआत भी कब हुई? जब ब्रिटिश जाने वाले थे, मतलब नाइनटीज के बाद में ज्यादा हुई। मैं देखता हूं कि नाइनटीन सेंचुरी के सेकेंड हाफ, मतलब 1850 के बाद से, ठीक है, 1830 के बाद से, ठीक है, 1830 के बाद से लेकर डेवलपमेंट ज्यादा होना शुरू हुआ है। उसके पहले तो उनका भी ध्यान नहीं था। क्यों? क्योंकि आप सभी को मालूम होगा इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन कब आया बेटा? 1750 में। खैर हमारे यहाँ मुगलों में भी अकबर ने भी सती पे बैन किया था, बहुत लोगों ने किया, लेकिन ये लोग माने तब ना। कानून आ गया तब भी कहां लोग मानते हैं डोमेस्टिक वायलेंस पे, बताइए मानते हैं क्या? नहीं। ठीक है, अब यहां देखेंगे 1750 की बात ले लेंगे। 1750 में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन आया, 1820 में अपने पीक पे था, ठीक है, पीक पे था। 1820 में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन क्या है, अपने पीक पे है। और 1830 में इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जो था, ठीक है, बहुत ज्यादा पीक पे था। अब इनको लगा मार्केट बनाना है, इंडिया में मार्केट है, इंडिया में गुड्स को बेचना है, गुड्स को कैसे बेच पाएंगे? जब indian society में ट्रेडिशनल सिस्टम को तोड़ेंगे, इसीलिए रिफॉर्म लेकर आए, वरना फिर रिफॉर्म तो ये लेकर आते ही नहीं। ठीक है, हम्म, देखेंगे during the British period Mahatma Gandhi brought women out into public life. Mahatma Gandhi ने महिलाओं को पब्लिक लाइफ में लेकर आए, लेकिन महात्मा गांधी को क्रिटिसाइज भी किया जाता है। अब क्यों किया जाता है? क्योंकि महात्मा गांधी कहीं भी जाते संबोधन करते थे, कहते थे महिलाओं तुम सती का रूप हो, तुम सीता हो। तो लोग बोलते थे सीता जिन्होंने अग्नि परीक्षा दी थी, सती जो पति के लिए चली गई थी यमराज के पीछे पीछे, मतलब पति से जोड़कर ही क्यों संबोधन होता है? गांधी जी इसमें गलत नहीं थे। गांधी जी ने शब्दों का प्रयोग क्यों किया? क्योंकि आम मानस उन्हीं के बारे में तो जानता है, तो संबोधन करने के लिए प्रयोग करते थे। लोगों ने उसको गलत लिया नहीं। गांधी उसमें भी विमेन को डिपेंडेंट मानते थे, महिला मतलब पुरुष के ऊपर। गांधी भी इससे स्वतंत्र नहीं थे, तो गलत है, उसको क्रिटिसाइज करना गलत है। ठीक है, the women of the middle class came forward to take employment in 1930s and 1940। देखिए 1930 1940 में हमारे यहाँ पे विमेन क्लास से महिलाएं आगे आए कि नहीं, हम भी एम्प्लॉयमेंट करेंगे, हम भी काम करेंगे, हम भी इकोनॉमी में सपोर्ट करेंगे। 1930 और 40 के बाद की बात है।
उसके पहले ऐसा देखने को नहीं मिला था, उसके पहले सुधार की बात हुई। तो जो सुधार शुरू हुआ ना 1830 में, उसको 100 साल लग गए एक मध्य वर्गीय महिला को अपने घर से निकल के रोजगार के लिए, अपना रिज्यूमे लेके कि sir I want to do job, ठीक है, मुझे काम करना है, मुझे काम करना है, मुझे क्या आप, आपके यहाँ कोई जॉब मिलेगी, नौकरी मिलेगी। 1829 में sati was ban, but women 100 साल बाद निकली, क्योंकि it, it is a part of reform and reform takes a time. सुधार में समय लगता है, पलक झपकते थोड़ी ना होता है, ठीक है। ऑन मैटर्स ऑफ इनहेरिटेंस, ठीक है, इनहेरिटेंस क्लियर है, marriage and the right of the married women, the law applied was mix on ancient Hindu law and British law. देखिए एंशिएंट हिंदू लॉ में ब्रिटिश लॉ को मिक्स किया गया, ठीक है, और कुछ पुराने हमने क्या किया, हमने ग्राउंड लिया कहां से, एंशिएंट हिंदू लॉ से, और उसके ऊपर बना दी बिल्डिंग किसकी, ब्रिटिश लॉ की। हमने महिलाओं को अधिकार दिए। कैसे अधिकार, आप देखेंगे नीचे लिखा हुआ है हिंदी, हिंदू लॉ इनहेरिटेंस 1929। इस एक्ट के हिसाब से महिला जो है वो अपने संपत्ति पे अधिकार मांग सकती है। Hindu women's right to property act 1937, ठीक है, एक आगे लाइन लिखी है बहुत अच्छी, चलो वही बताऊंगा, ठीक है। Hindu women right to property act, ठीक है, प्रॉपर्टी रखने का अधिकार। Hindu marriage disability removal act, देख रहे हैं आप, आप, आप उनको रिमूव नहीं कर सकते ऑन द ग्राउंड ऑफ अगर वो इंटरकास्ट मैरिज करते हैं, ठीक है, ये सारे अधिकार दिए गए यहाँ पे। फिर इसी में आप देखेंगे, अब ये, ये यहां तक तो था स्टेटस ऑफ वुमेन की बात कर रहे थे हम लोग, क्लियर है। हाँ, ब्रिटिश पीरियड में तो क्या ये समझ में आया, British period, medieval period, ancient period. अब हम लोग जा रहे हैं, ये 2016 में क्वेश्चन आया था, discuss the role of women in the freedom movement. तो हम लोग इसमें डिस्कस करने जा रहे हैं और आगे मैं इसी के सोशल कंटेक्स्ट में आज और भी चीजें डिस्कस करूंगा, ठीक है, ठीक है। देखिए, women's participation in India, India's freedom struggle began as early as 1870, 1817, 1817, ठीक है। Bhimabai Holkar fought bravely against the British Colonel Malcolm and defeated him in the guerrilla warfare. देखिए 1817 में महिलाओं ने क्रांति की आवाज भी उठानी शुरू कर दी थी, और यह समय 1817 का है जब भीमाबाई होलकर ने ब्रिटिश कर्नल थे मैलकॉम, उनको डिफीट किया था गुरिल्ला वॉर में। इसके अलावा उसके बाद देखेंगे many women like Rani Chennamma Kittur fought against the British East India Company 19th century, 30 years before the first war of independence 1857. मैं इनके बारे में कुछ बताना चाहूंगा आपके साथ। ये केरल से हैं। कहां से हैं? केरल से हैं। नाम है रानी चन्नम्मा।
मालूम ना लोगों ने इनकी स्टोरी को क्यों नहीं प्रमोट किया, रानी लक्ष्मीबाई की स्टोरी को क्यों नहीं प्रमोट किया उस लेवल पे जिस लेवल पे होना चाहिए था। अभी हम लोग जितना पढ़ते आए हैं वहां पे यही देखा है ना कि विमेन को हमने सोसाइटी में हमेशा कमजोर समझा है, उनका डिवोशन पति के लिए, घर के लिए। लेकिन ये डिवोशन देखिए एक बार, पति की मृत्यु हो जाती है शायद 1818 में, 1824 में बेटे की डेथ हो जाती है। एक महिला जो ट्रेडिशनल सोसाइटी से बिलोंग करती है, उसके पति की मृत्यु हो गई, बेटे की मृत्यु हो गई, और उसके बाद 1824 में उन्होंने एक जो बेटा है वो गोद लिया। और ब्रिटिश ने, आपने देखा होगा हमारे यहाँ डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स बाद में आया था, उसका एक प्रीटेक्स्ट चल रहा था। ब्रिटिश ने उसके बारे में सबसे, आपने देखा हमारे बोर्ड ऑफ कंट्रोल और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स होते थे, सीओडी बीओडी, ठीक है, इन लोगों ने उसका प्रीटेक्स्ट पहले ही तैयार कर रखा था और नियम लागू कर दिया था। वो तो ऑफिशियली रिकॉग्नाइज करने वाला व्यक्ति कौन है? डलहौजी है। लेकिन कर्नाटक में उनको बोला गया कि नहीं, आप ना एडॉप्ट, एडॉप्टेड चाइल्ड को आप राजा नहीं बना सकते। उसके लिए एक एडॉप्टेड चाइल्ड के लिए तलवार उठा के अंग्रेजों से लड़ी थी, वो थी रानी चन्नम्मा। अब बताइए, बताएं, अब क्या पावर नहीं है उनके पास? उनके अधिकार नहीं थे? ठीक है, 30 years before the first war of independence 1857। आगे देखेंगे। The role played by women in the war of independence 1857 was creditable. The leaders of the outbreak like Hazrat Mahal, Begum Hazrat Mahal Lucknow से, रानी लक्ष्मीबाई, ठीक है, रानी ऑफ रामगढ़, दी ठकुराइन ऑफ बुदरी, ठीक है, रानी दिगंबर कौर, रानी टीकरी, दे वर एक्टिवली पार्टिसिपेटेड, ठीक है, और उन्होंने 1857 की क्रांति में बराबर कदम से कदम मिलाकर तलवार लेकर, ठीक है, उन्होंने युद्ध और जंग का ऐलान किया था। अंग्रेजों के शब्दों में वीर गति प्राप्त की हुई रानी लक्ष्मीबाई जब भूमि पर थी, तब अंग्रेजों के शब्द में था कि इस पूरे भारत में एक सोई हुई अकेली मर्द है। है बोला, थी नहीं है, क्योंकि वो इतिहास में नाम अमर हो गया। ठीक है, यस।
स्वदेशी मूवमेंट, फिर हमारे यहाँ स्वदेशी मूवमेंट आया, ठीक है। Swadeshi movement in the aftermath of the partition in 1905, 1905 में witness massive participation from the women. देखते हैं आप, ठीक है, स्वदेशी मूवमेंट हुआ, क्लियर है। In the aftermath of the partition of Bengal in 1905, Bengal में 1905 में पार्टीशन हुआ, ठीक है, उसके खिलाफ में विमेन्स ने एक्टिवली पार्टिसिपेट किया। उसमें एक नाम लिख-, लिखना चाहूंगा, कुमुदनी मित्तर, ये डॉटर थी क्रिस्टो मित्तर की, a well known public leader. She propagated the cult of revolution, ठीक है, थ्रू द सुभरा, सुप्रभात बंगाली मैगजीन, ठीक है। ये नाम मुझे बार बार याद आता है कि मेरा स्टूडेंट है बंगाल के हैं, सीताद्री हैं, सुबह सुबह प्लस की क्लास में जब बोलते हैं ना सुप्रभात, तो मुझे यही नाम याद आ जाता है कि सुप्रभात वो मैगजीन थी जिसने एक कल्ट ऑफ रेवोल्यूशन स्टार्ट किया था, ठीक है, एक कल्ट स्टार्ट किया था, क्रांति की वो लहर थी। तो सुप्रभात, मुझे सुप्रभात नहीं, थोड़ा क्रांति जैसी फीलिंग होती है उसमें। क्लियर है? क्लियर है। इन बॉम्बे मिसेस केटकर, तिलक की डॉटर थी, and Mrs A V Joshi were very active in propagating the Swadeshi movement, ठीक है। तो स्वदेशी मूवमेंट में आप देखेंगे बाल गंगाधर तिलक की डॉटर, ठीक है, एवी जोशी, ठीक है, इन लोगों ने एक्टिवली पार्टिसिपेट किया था स्वदेशी मूवमेंट में। In other part of the country Sushila Devi Sialkot, Hardevi Lahore, Purani Hisar, Agyavati Delhi, ठीक है, were important women who played a notable role in spreading the message of extremist nationalism, ठीक है, they also, they also, ठीक है, performed extremist nationalism. Now you can see here about the Sarla Devi. Sarla Devi, the niece of the Rabindranath Tagore, opened a shop called Lakshmi Bhandar. देखिए लक्ष्मी भंडार नाम की एक शॉप ओपन किया उन्होंने, एंड पॉपुलराइजिंग स्वदेशी गुड्स, और उन्होंने स्वदेशी गुड्स को पॉपुलराइज किया। Thus the Swadeshi movement perhaps for the first time drew women out, ठीक है, from the seclusion of the of their homes. देख रहे हैं आप, तो यही स्वदेशी मूवमेंट है जिसने पहली बार महिलाओं को घर से बाहर निकाला, बोला निकलो, आओ बाहर आओ, कदम से कदम मिला के चलो, समाज बदल गया है, कहां बैठे हो घर में, चाहे घूंघट करके निकले हो लेकिन निकले तो थे।
ठीक है, हाँ निकले तो थे। नेक्स्ट देखेंगे, मैडम भीकाजी कामा को मैंने इतिहास में कई बार पढ़ा है, लेकिन जब मैं सोसाइटी में पढ़ाता हूं तो मैं तो हाथ जोड़ के नमस्कार करता हूं। मैं हाथ जोड़ के कहता हूं कि मैंने ऐसी महिला कहीं नहीं देखी उस समाज में। आज के टाइम में आप एक्सपेक्टेशन कर सकते हो, उस समाज में इतनी बोल्ड, इतनी साहसी करेज किसी महिला में मैंने नहीं देखा होगा। आप देखिए एक बार, चार पॉइंट केवल इनके ऊपर लाया हूं आपको समझाने के लिए, ठीक है। देखो, She decided to work outside India to build a public opinion favoring India's freedom. She established contact with the revolutionaries in Ireland, Russia, Egypt, Germany. क्रांति हो रखी है, क्रांति के समय आयरलैंड, रसिया, इजिप्ट, जर्मनी के रेवोल्यूशनरी के साथ कांटेक्ट में, और वहां से हथियार स्मगल करके रिवॉल्वर इंडिया के एक्सट्रीमिस्ट को पहुंचा रही है। जर्मनी से, इजिप्ट से, आयरलैंड से हथियार इंडिया पहुंचाए जा रहे हैं और उसकी स्मगलिंग, उसको स्मगल करके भारत पहुंचाना, एक्सट्रीमिस्ट के हाथों में हथियार देना, और किसमें? क्रिसमस के गिफ्ट में। क्रिसमस के गिफ्ट आते थे, गिफ्ट के अंदर हथियार छुपे होते थे, उस हथियार को वहां से भेजती थी, वो हथियार आते थे एक्सट्रीमिस्ट के पास आते थे, तब ये जंग लड़ते थे ब्रिटिश के खिलाफ में। ठीक है। She attended the Socialist Congress at Stuttgart in Germany in August 1907, where she for the first time unfurled the flag of Indian freedom. विदेशी सरजमी पे पहली बार, ठीक है, भारतीय जो झंडा है, फ्लैग है, ठीक है, उसको फहराने वाली कौन थी? मैडम भीखाजी कामा थी। विदेशी सरजमी पे भारतीय इंडियन नेशनल फ्लैग, ठीक है। Yes, she had to shift her centre activities from London to Paris. ये अपनी एक्टिविटी सच में बननी चाहिए, इनके ऊपर मूवी बनेगी, मैं कहता हूँ सुपर हिट जाएगी, किसी को बनाना चाहिए। मैं तो कहता हूँ ये आवाज पहुंचनी चाहिए बॉलीवुड वालों के पास में कि तुम्हारे दिन खराब चल रहे, अगर तुम्हारे दिन अच्छे करने तो इनके ऊपर पिक्चर बनाओ, तुम एक बार दिखाओ। एक मूवी बना दी हो, कहीं कोई उछल के मारपीट कर रहा है, धाकड़ की क्या नाम है, मेरे को समझ ही नहीं आया उसमें कंसेप्ट पूरा। आप इन पे बनाइए, बनाइए कि दिखाइए, पोर्ट्रे करिए क्या है इंडियन कल्चर। नहीं दिखाओगे आप, क्यों? क्योंकि आप मानसिक बीमारी से ग्रसित हो, इसीलिए तुम्हारे दिन खराब चल रहे हैं, ठीक है। हाँ, ठीक है, चलिए London to Paris where she started the journal Vande Mataram, जहां पे उन्होंने एक जर्नल स्टार्ट किया Vande Mataram to propagate her ideas. ठीक है, अपने आइडियाज को प्रोपगेट किया, प्रचार किया। She was also a very active member of the Abhinav Bharat Society. ठीक है, और अभिनव भारत सोसाइटी की एक्टिव मेंबर थी। ठीक है, started B D Savarkar in India and London. ठीक है, चलिए मैडम भिखाजी कामा के बाद में आप देखेंगे दो विमेन, दो महिलाएं, एक एनी बेसेंट और एक सरोजनी नायडू। इन्होंने indian women के माइंड में एक डीप इंपैक्ट, मतलब इन लोगों ने ना भारतीय महिलाओं के दिमाग को पकड़ लिया। कहा कहां जा रही हो? बोले खाना बनावन जा रहे। बोले यही तुम्हारी प्रॉब्लम है कि तुम अपने बारे में सोचती, खाना बनावन जा रहे, बना लेना खाना, टाइम मैनेजमेंट करो। एक वो ऐड आता है ना कभी कभी, वो परेशान हो जाता हूँ मैं भी, यूट्यूब पे कभी अपनी वीडियो खोलो वो ऐड आ जाता है, टाइम मैनेजमेंट करे। <laughs> मैं कभी खुद परेशान हो जाता हूँ, भाई हमारा टाइम मैनेज है, उनको सिखाना पड़ेगा। हमारे एनी बेसेंट और सरोजनी नायडू ने महिलाओं के दिमाग पे जोरदार असर किया। क्यों? क्योंकि इनके पास पॉलिटिकल पावर थी। दोनों कांग्रेस की प्रेसिडेंट रह चुकी हैं, एनी बेसेंट पहली थी और सरोजनी नायडू पहली भारतीय थी। ठीक है, हम्म, क्लियर। चलो आगे देखेंगे। Sarojini Naidu entered into active politics and join the Home Rule League. ठीक है, इन्होंने होम रूल लीग ज्वाइन किया था, वही होम रूल लीग स्टार्ट किया था एनी बेसेंट ने 1916 में। ठीक है, और एनी बेसेंट ने दो जर्नल भी निकाले थे, द न्यू इंडिया, इससे मॉडर्न हिस्ट्री का फैक्ट भी प्रिपेयर हो रहा है, प्रिपेयर हो रहा है, the Commonwealth. Further she was the first president of the Indian National Congress, first women president लिख देंगे, ठीक है, 1917। ठीक है, चलो आगे देखते हैं। Gandhi ji non cooperation movement saw the participation of women on an unprecedented scale. Sarala Devi Chaudhurani, Sarojini Naidu, Kamala Devi Chattopadhyay were at the forefront of the struggle in Bengal. ठीक है, बंगाल की राजनीति में इनका बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है। Basanti Devi, wife of C R Das, ठीक है, सी आर दास की पत्नी बसंती देवी, लीला रॉय, अरुणा असफ अली, Santosh Kumari Gupta, Shanti, Indumati Goenka, Ila Sen, Bina Das were some of the other prominent ladies who led to the young women of Bengal, ठीक है, in the non cooperation movement. ठीक है, असहयोग आंदोलन में यंग विमेन एक बोला जाता ऑर्गेनाइजेशन तो नहीं बन पाया था, लेकिन बहुत बड़े लेवल पे पार्टिसिपेशन हुआ था। पंजाब में देखेंगे श्रीमती राधा देवी, वाइफ ऑफ लाला लाजपत राय, ठीक है। लेकिन जानते हो मेरे नोट्स में भी एक जगह समस्या है, और समस्या क्या है, जब मैं बना रहा था ना, मैं लिखना नहीं चाहता था, लेकिन पहचान तो देनी पड़ेगी। देखिए राधा देवी नाम है, कंट्रीब्यूट किया, लेकिन लाला लाजपत राय की पत्नी है, ये लिखना समझाने के लिए मजबूरी में लिखना पड़ता है। इनकी अपनी पहचान है, लेकिन क्या करें, हमारे पैट्रियार्कल सोसाइटी ने उनको वो जगह नहीं जो दी जो लाला जी को मिली। अगर वो जगह मिली होती तो आज मैं ये नाम अकेले, जैसे रानी लक्ष्मीबाई, मैं अकेले नाम लिख सकता हूं, लेकिन ये नाम नहीं लिख सकता हूं। ये भी तो एक सोसाइटी में ये नोट्स के, ठीक है, रेवोल्यूशन विद इन द नोट्स आपको देखने को मिल रहा होगा, ठीक है। चलिए बेटा इतना लिख के पढ़ाऊंगा, चार साल लगेंगे indian society में, बहुत नोट्स है। Was at the forefront of the struggle Parvati Devi, ठीक है, Abida Banu Begum, mother of the, ठीक है, आबिदा बानू बेगम, मोहम्मद अली, शौकत अली, आपने देखा होगा अली ब्रदर्स, इनकी माँ थी, ठीक है। Exhorted Muslim ladies to give up parda and work for the country's freedom, ये पंजाब से कंट्रीब्यूशन था। क्लियर है? हाँ क्लियर है। तो राधा देवी, पार्वती देवी, अबीदा बानू बेगम। उसके बाद देखेंगे यूपी, उत्तर प्रदेश, स्वरूप रानी नेहरू, Kamla Nehru, Begum Abdul Qadir were in the vanguard of the non cooperation movement. इन्होंने उत्तर प्रदेश से, तो आप देखेंगे बंगाल, पंजाब और यूपी, तीन जगह से मैंने पर्सनालिटीज आपको बता दी जिन्होंने कंट्रीब्यूट किया था, दो चार नाम याद रखेंगे। फिर देखेंगे कल्पना दत्त, शांति घोष, बीना दास, प्रीति लता वाडेकर, वाडेकर, ठीक है, Wadekar and Suniti Chaudhary had played a notable role in the revolutionary activity in Bengal. ठीक है, with the passing of the Quit India Resolution in 1942, prominent women such as Sucheta Kripalani, Aruna Asaf Ali and others went underground to carry the struggle. हुआ था बेटा अंडरग्राउंड जाके एक्टिविटी स्टार्ट की थी, बताइए।
जैसे Auna Asaf Ali was able to hoist the national flag, इन्होंने राष्ट्रीय जो झंडा है नेशनल फ्लैग उसको होस्ट किया 9 अगस्त को ग्वालियर टैंक मैदान से। यूपीएससी का 2021 या 20 का क्वेश्चन है। Usha Mehta broadcast the news, ठीक है, and gave talks the Hindustani on a secret transmitter, radio चलाए इन्होंने, ठीक है, underground radio, secret transmitter, clear है। हाँ, उषा मेहता ने लोगों को कम्युनिकेट करने के लिए। नेशनल आर्मी की अगर बात करें, ठीक है, तो under the leadership of the Netaji Subhash Chandra Bose, ठीक है, एम के श्रीमती एम के चिदम्बरम, ठीक है, Saraswati and doctor S Lakshmi were the most prominent member of the women section of the Indian Independence League. और इन्हीं लोगों को लेकर रानी ऑफ झांसी, ठीक है, या फिर आप देखेंगे कि, अ, रेजिमेंट तैयार किया गया था अलग से, women regiment on the name of the Rani of Jhansi, ठीक है, तो रानी लक्ष्मीबाई रेजिडेंट, रेजिमेंट स्टैब्लिश किया गया था, जो एक विमेन रेजिमेंट स्टैब्लिश करता था, बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया, मणिपुर तक भारत में झंडा फहराने में बहुत हेल्पफुल रहा और पुरुषों के साथ मिलकर कदम बढ़ाया। समझ रहे हैं? हम्म। हमने तो अब इसके बाद चलेंगे socio cultural of women in today, today आज देखेंगे। तो आज मैं 3 बजे केस स्टडी की क्लास को ना रीशेड्यूल करूंगा कल के लिए, आज मैं इसको पढ़ाऊंगा पूरा, ठीक है, समय है पढ़ लो तो एंड हो जाएगा, ठीक है, थोड़ा और समय लगेगा, आधा घंटा, ठीक है, लेकिन पढ़ लो ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब ये वाला जो पार्ट है ये प्रेजेंट से है, ठीक है, क्लियर। चले देखें बेटा, इकोनॉमी लेक्चर पहले ही बता दिया, इतने बार पूछते हो कि मैं खुद ही, ठीक है, इकोनॉमी लेना बंद कर दूंगा मैं, ठीक है। चलो, socio cultural context of women in India today. Socio cultural landscape for women is a complex mixture of new and old. मानते हैं आप, आज अगर वर्तमान में देखेंगे तो न्यू ट्रेड्स और ओल्ड ट्रेड्स, मतलब ट्रेडिशनल सोसाइटी और मॉडर्न सोसाइटी, क्या इन्हों, इन्हीं का मिक्सचर है आज के टाइम में socio cultural landscape, landscape for the women. आज का जो सामाजिक सांस्कृतिक या समाज है, जो संस्कृति है विमेन को लेकर, महिलाओं को लेकर, ठीक है, वो पुराने और नए जो ट्रेडिशन है उनको लेकर उनका एक मिक्सचर है कि नहीं है? बिल्कुल है, देखेंगे आप, ठीक है। हाँ, numerous modern institutions rest based on tradition, ठीक है, बहुत से मॉडर्न इंस्टीट्यूशंस आए, ठीक है। और बोला जाता है कि ये मॉडर्न इंस्टीट्यूशन भी जो है ना, आप देखेंगे तो उनमें से मॉडर्न इंस्टीट्यूशन और कुछ और इंस्टीट्यूशन ट्रेडिशनल बेस्ड थे। तो इंडिया में कुछ इंस्टीट्यूशन देखेंगे अगर तो वो भी कुछ ट्रेडिशनल है, कुछ मॉडर्न है। फिर आप देखेंगे उद्योग आया, ग्लोबलाइजेशन आया, अर्बनाइजेशन आया, ये सब हम ये हम लोगों ने पढ़ा है, मॉडर्नाइजेशन आया, ठीक है। इन सभी ने have led to some irreversible changes for women, some positive and some problematic. मानते हैं आप? क्या हमारे समाज ने, ठीक है, क्या हमारे समाज में अर्बनाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन, ठीक है, डेवलपमेंट, ये सब हुआ तो इसने समाज में कुछ पॉजिटिव चेंज भी लाया, कुछ नेगेटिव भी लाया। फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, ये देखिए, while on the one hand a liberalized economy has offered better education। देखिए, क्या लिबरलाइज इकोनॉमी 1991 के बाद में अच्छा एजुकेशन देता है, प्राइवेट एजुकेशन देता है? क्या जॉब अपॉर्चुनिटी देता है वुमेन्स के लिए? जी हाँ। क्या डिसीजन मेकिंग पावर देता है? जी हाँ। अपॉर्चुनिटी मतलब वुमेन्स के लिए, क्या ये वुमेन के लिए, सॉरी वुमेन के लिए ये सारी अपॉर्चुनिटी हैं? बताएं। बेटर एजुकेशन है, जॉब है, डिसीजन मेकिंग पावर है, और ये सारी पावर दी गई। ऑन द अदर हैंड, वही दूसरी तरफ जब वह बच्ची घर से निकलकर जॉब के लिए जाती है तो उसके साथ वायलेंस होता है, ठीक है। जब वह पति से ज्यादा कमाने लगती है तो उसके साथ भेदभाव होता है, ठीक है। लोग खाएंगे भी उस पैसे का, लेकिन उसको क्रिटिसाइज भी करेंगे। हमारे यहाँ पे धीरे धीरे समाज में आप देखेंगे वायलेंस भी बढ़ गया, डोमेस्टिक वायलेंस, महंगाई बढ़ी, अर्बनाइजेशन बढ़ा, पति कमा रहा है, कम पड़ रहा है पैसा, ठीक है, गुस्सा पत्नी पे उतार रहा है। आउटसाइड दी होम, घर के बाहर वायलेंस, बाहर पढ़, घर में है तो घर के लोग ही हिंसा कर रहे हैं, घर से बाहर निकली तो वहां हिंसा हो रही है, एक्यूट वेज डिफरेंशियल। और जॉब में जाती है तो सेम सेम आवर्स के लिए काम कराएंगे, सेम काम कराएंगे, लेकिन उसको सैलरी कम देंगे, पुरुषों को सैलरी ज्यादा होगी, ठीक है। एंड डिस्क्रिमिनेशन, और क्या होगा? डिस्क्रिमिनेशन होगा, भेदभाव किया जाएगा। तो केवल मजदूरी ही कम नहीं मिलेगी, मतलब केवल पेमेंट ही कम नहीं मिलेगा, क्लियर है, उसके साथ भेदभाव भी किया जाएगा। हम्म, ठीक है। फर्दर माइग्रेशन, ठीक है, फिर आगे आप देखेंगे माइग्रेशन होता है, पलायन होता है। स्क्यूड सेक्स रेशियो आप देख रहे हैं कि महिलाओं पुरुषों की तुलना में, ठीक है, महिलाओं की जो संख्या वो कम होती जा रही है, ठीक है। एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन, ठीक है, पर्यावरण को जो नुकसान है, इन सभी कंडीशन में अगर आप देखेंगे, ठीक है, तो महिलाओं की कंडीशन क्या होती जा रही है, बहुत ज्यादा वल्नरेबल होती चली जा रही है। क्लियर है?
indian society जो है मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है। कैसे देखेंगे, क्या हमारे यहाँ पे इकोनॉमी में मेल डोमिनेंस है? भारत के सबसे अमीर सौ लोगों में महिलाएं कुछ होंगी, पुरुष ज्यादा होंगे। पॉलिटिकल, हमारे यहाँ पे संसद में महिलाओं का रिप्रेजेंटेशन उस लेवल पे नहीं है जिस लेवल पे होना चाहिए। रिलीजियस, धार्मिक स्तर में अगर आप देखेंगे तो दो चार कथावाचक में महिलाएं होंगी, ठीक है, लेकिन पुरुष ज्यादा है। सोशल एंड कल्चरल, ठीक है, सामाजिक और सांस्कृतिक। Institutions are largely controlled by the man, ठीक है। अभी मैं क्या कर रहा था आपको, एक दिन पॉपुलेशन का पढ़ा रहा था, पढ़ा रहा था ना आपको, ठीक है, पढ़ा था ना पॉपुलेशन का, क्लियर है। अब जब मैं आपको पॉपुलेशन का पढ़ा रहा था, ठीक है, तो मैंने एक चीज़ देखी, वो जो आपने नहीं वो डायग्राम मैंने आपको बनाया था, वो डायग्राम जो बता रहा था कि ऐसे डेवलपमेंट होता है, तो बर्थ रेशियो में फीमेल का कम दिखा और मेल का ज़्यादा दिखा, लेकिन डेथ रेशियो में मेल ज़्यादा दिखा, फीमेल कम दिखा। एक इसके पीछे कहानी है, मतलब एक सॉरी कहानी क्या है, एक फैक्ट है, साइंस का है, लॉजिकल फैक्ट है कि अगर कहीं भी एक्सीडेंट होता है ना, तो मेल के मतलब मेल कैजुअलिटीज होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, फीमेल के कम होते हैं, क्योंकि उनके अंदर सहन शक्ति ज़्यादा होती है एज कंपेयर टू मेल। फिर भी आपने कल शक्ति के आधार पर उसको नीचे कर दिया है और अपने आप को ऊपर रखा है, बल्कि सहन शक्ति उनमें ज़्यादा होती है, ठीक है। बोला जाता है कि जो शायद मैंने आपको फेमिनिस्ट एथिक्स में इसको ऑलरेडी कराया हुआ है, ठीक है, क्या छोड़ दो, यहाँ पे ज़्यादा नहीं कराएंगे ना, समझ आएगा बहुत ज़्यादा। This control over women's livelihood choices and sexuality have existed and evolved over centuries through various discriminatory social practices and institution. ठीक है, अब आप देख रहे हैं यही पैट्रियार्कल जो मेन डोमिने-, मेल डोमिनेटेड सोसाइटी है ना, यही कंट्रोल करती है वुमेन्स लाइवलीहुड को, लाइवलीहुड चॉइसेस क्या होंगी, ठीक है, sexuality have existed evolved over centuries, ये सदियों से चला आ रहा है। और इस तरीके से भेदभाव हमारे यहाँ पे केवल संस्थानों में नहीं, इंडिविजुअल लेवल पे भी होता है। क्लियर है। फिर आप देखेंगे कॉम्बिनेशन ऑफ फैमिली, परिवार, caste, community and religion reinforce the legitimize this patriarchal values. ठीक है, तो परिवार, कास्ट, कम्युनिटी, रिलीजन रीइंफोर्स करता है, लेजिटिमाइज करता है दिस पैट्रियार्कल वैल्यूज।
स्टेरियोटाइपिंग विमेन, ठीक है, and their roles continues to public and private institution है बेटा। रूढ़िवाद, स्टेरियोटाइपिंग मतलब रूढ़िवादिता। क्या पब्लिक लाइफ में प्राइवेट लाइफ में दोनों जगह है? घरों में देखोगे तो रूढ़िवादिता है, पैट्रियार्कल सोसाइटी, पब्लिक लाइफ में जाएंगे वहां भी है। क्लियर है? बहुत ज्यादा होशियार नहीं समझा जाता है, इस लेवल पर डिस्क्रिमिनेशन होते हैं। On the one hand they were worshipped as goddess, एक तरफ देवी के रूप में पूजा होती है, while on the other burn for dowry, ठीक है, वही दूसरी साइड देखेंगे, ठीक है, तो दहेज के लिए हत्या कर दी जाती है। Girls are considered as an unwanted burden yet used to support their brothers. ये देखिए, ये बहुत अच्छी लाइन है, देखिएगा, यही लाइन मैं आपको बोला था, मैं आगे बताने वाला हूं, बहुत अच्छी लाइन है। इस लाइन को देखिएगा और फील करिएगा। Girls are considered an unwanted burden, ठीक है, एक तरफ हमारा ही समाज इन्हें अनवांटेड बर्डन मानता है, yet used to support their brothers and men, ठीक है, और उसके बाद भी उन्हें अपने भाइयों और, ठीक है, मेन जो भी समाज में हो, चाहे बेटा हो, ठीक है, चाहे पति हो, चाहे पिता हो, ठीक है, क्लियर है, लेकिन उनके सपोर्ट के रूप में रखा जाता है। अब बताइए, ये बहुत बड़ी बात यहां पे लिखी हुई है। एक तरफ आप उनको अनवांटेड बर्डन भी मानते हो और दूसरी तरफ आप उनको सपोर्ट के रूप में भी देखते हो, और इन सब के बावजूद अगर आप देखेंगे, इन सब के बावजूद अगर आप देखेंगे तो suffer in the silence as atrocities such as abuse, violence, rape and early marriages, ठीक है। उसके बाद देखोगे आप, उसके बाद भी वो चुपचाप अपने ऊपर दिन पे दिन जो वायलेंस होते हैं उनको बर्दाश्त करती रहती है, ठीक है, और जब जन्म होता है तो अनवांटेड बर्डन मानी जाती है, फिर जब तक जीवित रहती है तब तक कहीं ना कहीं सपोर्ट करती रहती है, ठीक है, छोटी है तो भाई का सपोर्ट बन के रहती है, विवाह हो जाता है तो पति का सपोर्ट बन के रहती है, मां बनने के बाद बच्चे का सपोर्ट बन के रहती है, लेकिन उसके बाद भी हर एक कदम पे उसे, ठीक है, समाज की इन बुराइयों का सामना करना पड़ता है। डोमेस्टिक वायलेंस होता है, अब्यूज होता है, रेप के केसेस, अर्ली मैरिजेस उसे बर्दाश्त करने पड़ते हैं।
ठीक है, यस। फिर देखेंगे discriminatory practices such a child marriage, dowry, honour killing, witch hunting, gender biased sex selection indicate the profound vulnerability and inequality towards the girls and women in the Indian society. और ये सभी कारण है, चाहे आप चाइल्ड मैरिज ले लो, डाउरी ले लो, ऑनर किलिंग ले लो, विच हंटिंग ले लो, ये सब बताते हैं कि हमारे यहाँ भारतीय समाज जो है, ठीक है, वहां पे इनइक्वालिटी है towards the girls and the women. Clear है? हाँ, चलिए अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। ये टॉपिक बस अब खत्म हो रहा है, ठीक है। Gender stereotyping and role of women, ठीक है, gender stereotyping and role of women देखेंगे। इंडिविजुअल लेवल पे अगर आप देखेंगे, इंडिविजुअल लेवल पे अभी बहुत बड़ी चीज है। इस टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले आपको कुछ कनेक्ट कर दूं, ठीक है। हाँ बेटा, इस टॉपिक में क्या है, रूढ़िवादी समाज है, रूढ़िवादी मतलब कंजर्वेटिव लोग हैं, ठीक है, जेंडर को लेकर जेंडर स्टीरियोटाइपिंग समाज है, ठीक है, जो जेंडर को लेकर रूढ़िवादी है। और दूसरी तरफ रोल ऑफ विमेन है। अब एक तरफ हम रूढ़िवादी समाज और विमेन को मिलाकर देखने जा रहे हैं इस चैप्टर में, और हर एक एग्जाम्पल में देखेंगे कैसे। सबसे पहली बात, सबसे पहली बात होती है इंडिविजुअल लेवल पे, ठीक है, इंडिविजुअल लेवल पे आप देखेंगे, एक सेकेंड, ठीक है, इंडिविजुअल लेवल पे, इंडिविजुअल लेवल पे क्या आप किसी की पहचान कैसे करते हो, उससे इंटरेक्ट करके ना, सच बताना, आप किसी की पहचान, ठीक है, कैसे करते हो, ठीक है, कैसे करते हो, उसे इंटरेक्ट करके। Identities are formed based on one's interaction with the other, ठीक है, आप किसी एक से इंटरेक्ट करके किसी दूसरे के साथ में आप क्या फॉर्म करते हो, आइडेंटिटी फॉर्म करते हो। And a women's identity is no different. और वहीं पे सेम देखेंगे विमेन की आइडेंटिटी डिफरेंट ही नहीं है, उसमें कोई डिफरेंस नहीं है, ठीक है। क्यों? क्योंकि आप देखो, आप विमेन आइडेंटिटी को कैसे कैसे इंटरेक्ट करते हो, in the formed based on the interaction with the family. कोई पूछेगा भाई आपके लिए एक पुरुष से पूछे महिला की परिभाषा क्या है, तो उसको तो यही दिखेगी ना, माँ है, बेटी है, ठीक है, क्लियर है, बहन है, उसको ये दिखेगी पत्नी है। क्या परिवार के रूप में ही देख रहे हो ना आप, तो आपने इंडिविजुअल कभी नहीं देखा है। क्या करूं, कड़वा है लेकिन सत्य है।
कड़वा है लेकिन सत्य है। कभी इंडिविजुअल नहीं देखा आपने। जिस दिन तुम इंडिविजुअल देखने लगो उस दिन समस्या खत्म हो जाएगी। लेकिन तुमने इंटरेक्शन से देखा। इंटरेक्शन क्या? बहन है तो घर में अपने को चाय पानी मिल जाएगा, पत्नी आई है तो भाई साहब खाना पीना हो जाएगा जमजार, कोई दिक्कत नहीं। माँ है ठीक है, देखभाल रख लेंगे। इंटरेक्शन फैमिली लेवल पे आप उसको देखते हो तो यहां पे आप देखते हो, ठीक है, कि interaction with the family, society, समाज के साथ कैसे इंटरेक्शन है, ठीक है। दूसरे के घर में जाना है, रिश्तेदार के यहाँ, अच्छा महिला हैं आप, विमेन हैं आप, चाहे आपके घर में आपकी बहन हो, पत्नी हो, माँ हो, कोई भी हो, जब रिश्तेदार के यहाँ जाएंगे, किसी फंक्शन में भी जाएंगे, तो महिलाएं अपना अलग डेरा, वो खुद ही समझ जाती है कि किचन में काम करना है, वरना कल को लोग बोलेंगे अरे इनके घर से देखो, इनके यहाँ की बहू आई थी तो काम ही नहीं करती है, ठीक है, जाना पड़ेगा, किचन में काम करना पड़ेगा, ठीक है। मेरे यहाँ, मेरे अंकल के यहाँ शादी थी, हमारी वाइफ गई, बोले बहुत नाम हुआ, सब लोग बोले थे अरे कितना बढ़िया, कितने मतलब कितनी अच्छी है इनकी बहू, ठीक है। हमारे यहाँ पिताजी का नाम लेके कि इनकी बहू कितनी अच्छी है, सब जगह बताओ घर में काम कराए। पर मैं समझ गया, मैंने कहा अपनी हालत तुमने खुद खराब कर रखी है, दूसरा कोई नहीं है जिम्मेदार। मान लेते हैं कि जाओ तो किचन में काम करोगे तो इज्जत मिलेगी, खुद ही मान रखा है लोगों ने अपने आप। तो जब, जब मैं इस लेवल पे पढ़ाता हूँ तो मेरे दिमाग में तो चीजें घूमती होंगी, और जब मैं उसको प्रैक्टिकल देखता हूँ कभी कभी अपने आसपास भी, तो मुझे लगता है कि तुम्हारी समस्या के पीछे कोई और जिम्मेदार नहीं है, तुम खुद हो और कोई नहीं है, ठीक है। हाँ <laughs> मतलब चले गए भले ये काम वो काम फलाना धमाका, ठीक है, लेकिन फिर आए तो पता चला अरे अपनी समस्या के पीछे खुद जिम्मेदार हो। चले जाते, थोड़ा बताते कि इस लेवल पे नॉलेज है, कुछ दो चार बातें करते, लोग बातें सुन के अट्रैक्ट होते, मानते कि क्या बात है, इनके बात रखने का तरीका अच्छा है, ठीक है। कोई बोलता है काम नहीं करते चलेगा मेरे को, ऐसा समाज कब तक देखेंगे जो काम करने लायक ही, क्या काम करना है एक पहचान थोड़ी ना हो सकती है। लेकिन हमारा समाज जो है ना वो इंटरेक्ट करता है on the basis of the family, society, other institution, socialization embedded with the gender stereotype, ठीक है। <laughs> जी, the identities so formed based on stereotypes often result in discrimination of women in various walks of life. देख रहे हैं, इसलिए जो आइडेंटिटी है, जो पहचान है, ठीक है, so based on stereotype often result in the discrimination of women. और यही महिलाओं के बीच में क्या करता है, महिलाओं और मतलब जेंडर डिस्क्रिमिनेशन लाता है, महिलाओं के खिलाफ में भेदभाव पैदा करता है।
जीवन के हर एक चरण में होगा। For instance gender based violence, और इसी के चलते आगे चल के क्या होगा, जेंडर बेस्ड वायलेंस होगा। क्यों? आपने इंटरेक्शन क्या बना रखा है, परिवार, सोसाइटी। अगर वो ये इंटरेक्ट नहीं कर पा रही है तो आप उसको गलत मान लेते हो। मध्यकाल में तो ये बोल दिया कि कयामत का दिन आ जाएगा तो महिलाओं को स्वतंत्रता मिल गई, तो जो अभी मैंने आपको पढ़ाया, मानते हैं आप? Clear? Largely due to wrongful stereotype that women are physically weak. और एक सबसे बड़ी गलत धारणा है, ठीक है, कि महिलाएं जो हैं फिजिकली वीक हैं। आओ बैठो एक कार में, कुदा देते हैं घाटी से, कौन जीवित बैठ बचता है देखा जाएगा, ठीक है। <laughs> नहीं, if you want to change this, ठीक है, आप यूपीएससी करिए, जाइए और आप इन चीजों पे बहुत फोकस करिएगा, ठीक है। समझिए, बहुत अच्छी बात है, मैंने एक दिन आंसर राइटिंग में कराई थी, एक पुरुष पढ़ेगा तो पुरुष पढ़ेगा और एक महिला पढ़ेगी तो तीन पीढ़ी पढ़ेंगी, जनरेशन पढ़ेंगी, तीन जनरेशन डेवलप होंगी। तो एक पुरुष के पढ़ने से केवल पुरुष का विकास होगा, एक महिला के पढ़ने से तीन जनरेशन का विकास होगा, तीन पीढ़ियां विकसित होंगी, ठीक है। हाँ चलिए, at the level of family, अब परिवार के पारिवारिक स्तर पे देखिए स्टेरियोटाइपिंग क्या है, मैरिज को क्या माना जाता है, ये देखिए, जैसे समाज ने ऐसा बना दिया, मेल के लिए अल्टीमेट डेस्टिनी क्या है, मोक्ष, ठीक है। <laughs> ऐसा ही हमारा समाज, मेल पर्सन के लिए अल्टीमेट डेस्टिनी क्या है, मोक्ष, और फीमेल पर्सन के लिए अल्टीमेट डेस्टिनी क्या है, मैरिज, विवाह, ठीक है। माना जाता है कि नहीं माना जाता है? हाँ, समाज ने इसको फैमिली लेवल पे स्टेरियोटाइपिंग है कि भाई अल्टीमेट डेस्टिनी तुम्हारी क्या है, मैरिज, विवाह कर लो भैया, बस। घर में बोलते नहीं है कर देंगे कहीं शादी आदि, क्लियर है, हो जाएगा समय समाप्त, ठीक है, हाँ शादी कर देंगे, मतलब परिवार चाहता शादी कर दे मुक्ति मिल गई, अरे कहाँ, ठीक है। नर्चरिंग चिल्ड्रन, आपने सर वो मूवी देखी होगी रक्षाबंधन मूवी, उसमें जब उसकी बड़ी बहन की डेथ होती है तो बाकी बहनों को लेकर उसने क्या बोला कि मैं इतना पढ़ाऊंगा कि दहेज लूंगा। ऐसी बात नहीं है। आप वहां पे क्या करोगे, आप वहां पे उसको पढ़ाकर उसके पैरों पे खड़ा कर दोगे तो उसका अल्टीमेट गोल कभी मैरिज नहीं होगा, उसके गोल और सारे हो जाएंगे, ठीक है। हाँ, एंड केयरिंग फॉर फैमिली, दिखाइएगा अपने माता पिता को ये लेक्चर बाद में, हाँ अभी एंड हो जाएगा तब कभी समय दिखा दीजिएगा, थोड़ा चेंज आए, ठीक है। जो धमकी मिलती है ना हमारे स्टूडेंट्स को, शादी कर देंगे शादी कर देंगे, ठीक है, तो वो धमकी कम से कम थोड़ी कम हो, क्लियर है। केयरिंग फॉर फैमिली मेंबर्स, परिवार की केयर करना।
ठीक है, क्लियर है, इनका प्राइमरी रोल होगा। अच्छा, अब जिनको माता पिता को दिखाओगे वो बहुत ज्यादा आ, मतलब <laughs> समझ रहे हो, हाँ, अगर माता पिता को दिखाओगे और अगर वो बहुत ज्यादा कहते हैं ना कि स्टीरियोटाइपिंग होंगे या बहुत ज्यादा ऑर्थोडॉक्स होंगे, तब तो बोलेंगे तो ये तो बच्चों बिगाड़ रहा है भाई। <laughs> ठीक है, क्लियर है, हम्म, यस यस, बिल्कुल सही करे बेटा। कम उम्र में विवाह होके, मालूम है आपको हमारे यहाँ पे कल्पना चावला हर एक घर में, लेकिन ये जो 20 साल 21 साल 22 साल में शादी कर देते हैं ना, तो हमने कितनी कल्पना चावला ऐसी समाप्त होगी भारत में, आने से रह गई। ऐसे ऐसे हमारे यहाँ पे किरदार हैं, क्या कर सकते हैं। चलिए आगे आइए। Stereotypes like womens are home makers. देखिए स्टीरियोटाइपिंग क्या है, वुमेन्स क्या है, होम मेकर है, केयर गिवर्स, ठीक है, केयर केयर एथिक्स में ले लेते हैं हम उन्हें, बच्चों का पालन पोषण, ठीक है, घर की देखभाल करना, impose on them extra burden of child rearing, ठीक है, बच्चों का पा, पालन पोषण करेंगे, केयर गिवर्स होंगे, होम मेकर्स होंगे। This is being reflected even laws. देखिए ये कानून में भी दिखता है, जहां पे आप देखेंगे मैटरनिटी लीव जो है वुमेन के लिए 26 वीक की है, ठीक है, और as oppose to 15 days paternity leave for men in all India services. All India civil services में आप देखेंगे तो करीब 15 दिन की पैटर्निटी लीव दी जाती है, बाकी जगह नहीं है। बाकी जगह केवल वुमेन के लिए, मतलब वही चाइल्ड बेयरिंग भाई साहब, वो उसी को बच्चे को पालन पोषण करना, पुरुष का यहाँ पे कोई काम नहीं है। ये आपको कानून में देखने को मिलेगा, ठीक है। पैट्रियार्कल माइंडसेट, पितृसत्तात्मक सत्ता, ठीक है, हाँ क्लियर है। Women being primarily confined to the private sphere and men more suitable in the public sphere, ठीक है। अब वुमेन को ऐसा माना जाता है, ठीक है, कि आप प्राइवेट स्फीयर में सिक्योर रहोगे और मेन के लिए सूट करता है वो जाएगा, डर के आगे जीत है, माउंटेन ड्यू की बोतल जो है वही खोलेगा। आखिर क्यों प्रचार में माउंटेन ड्यू की बोतल एक फीमेल नहीं खोल सकती है? क्यों नहीं वो बाइक राइडिंग कर सकती? हमारा सोसाइटी एक्सेप्ट नहीं करेगा ना। ऐसी स्टोरी है, ऐसी नैरेटिव है, ऐसी हमारे यहाँ पिक्चर भी है। हमारे यहाँ मूवीज में भी देखो कहीं बढ़ चढ़ कर दिखाया क्या? क्लियर है? हाँ चलिए, the stereotype that the primary role of women is motherhood, ठीक है, जो प्राइमरी रोल है वुमेन का वो क्या है? मदरहुड है। Has curbed women sexual expressions, ठीक है, and reproductive freedom including the unwanted pregnancies. मानते हैं आप?
सबसे ये ये लाइन जो है ना आज के टाइम में बहुत ज़्यादा आपको हिंट करती होगी, ठीक है। मदरहुड मान रखा है, ठीक है भाई साहब, चाइल्ड बेयरिंग होना चाहिए, ठीक है, there is no sexual expressions, ठीक है, रिप्रोडक्टिव फ्रीडम नहीं है, अनवांटेड प्रेगनेंसीज हैं, ठीक है, deteriorating the sexual and reproductive health of the women, depression में चली जाती है इसके कारण कई सारे कई सारे केसेज हैं इंडिया में लगातार इसके कारण डिप्रेशन है, ठीक है, क्योंकि आपने उनको अलग प्रकार से ले रखा है, ठीक है। नेक्स्ट आप देखेंगे, for the wrongful stereotyping of wives being the sexual property of the husband has hindered the criminalization of the marital rape in India. आपने देखा होगा अभी रिसेंट मैरिटल रेप को लेकर बहुत सारे केसेज आए हैं, मतलब बहुत सारी न्यूज आई थी उसमें लेकर एक दो जज के जो आ, क्या कहते हैं वर्डिक्ट थे वो भी काफ़ी ज़्यादा अप डाउन्स थे, ठीक है। तो wrongful stereotyping of the wives being the sexual property of the husband, ये हमारी सोसाइटी में लोगों ने मान रखा है, ठीक है। बल्कि हमारा 375 आईपीसी जो है वो केवल हमारे यहाँ पे माइनर वाइफ्स, जो बाल विवाह कभी कभी हो जाता है जो कि इलीगल है, 15 टू 18 ईयर्स, ठीक है, अगर उनके साथ में फोर्स सेक्स होता है तो उसको क्राइम में लिया गया, बाकी को क्राइम में नहीं लिया गया है, ठीक है, यस, बाकी को क्राइम में नहीं लिया गया है। ये हमारे मॉरल हजार्ड है, कल हमने एक आंसर राइटिंग की थी उसमें हमने देखा था, ठीक है, मॉरल हजार्ड के कारण ये सब है हमारे यहाँ पे। नेक्स्ट देखेंगे inequality social economic and political. देखिए क्या हमारे यहाँ पे, ठीक है, एक एटीट्यूड है लोगों का against women manifest itself in the low status of women, poor representation. हमारा एटीट्यूड है, एटीट्यूड मतलब हमारा रुझान महिलाओं के लिए क्या है, एक खासकर पुरुष, एक पैट्रियार्की सोसाइटी का स्टीरियोटाइपिंग लोगों का, स्टीरियोटाइप लोगों का, कंजर्वेटिव लोगों का एक रुझान क्या है, रुझान क्या है कि low status of women, poor representation in the political decision, और पॉलिटिकल डिसीजन में पुअर रिप्रेजेंटेशन है, making and exclusion from economic activity and hence national development, ठीक है। तो इसलिए अगर देखा जाएगा तो महिलाओं को हमेशा से राजनीति से, आर्थिक क्षेत्र से अलग रखा गया और फिर नेशन बिल्डिंग का सपना देखा गया, क्योंकि लोगों को मान लोगों को लगता है इनइक्वालिटी है, कुछ ऐसे लोग हैं जिनका रुझान है कि वो पुरुष के इक्वल तो हो ही नहीं सकती, ना दिमाग में ना आर्थिक रूप से, ठीक है, और उनको मालूम नहीं है आईएएस में कितने सेलेक्ट हो रहे हैं, ठीक है। हाँ, एजुकेशन की बात करेंगे, शिक्षा के क्षेत्र की बात करेंगे, ये तो खुद अप, अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारती। हाँ, गांव में देखोगे विलेज लेवल पे क्या लेना है बेटा, ट्वेल्थ के बाद हम आर्ट साइड से जाएंगे। <laughs> एक तो सबसे बड़ी समस्या लोगों ने चुन रखा है। देखिए Subject based on the gender prevalent on the education system with boys considered, ठीक है, better at math, science, engineering, girls being enrolled at the art, humanities subject, notwithstanding exception and changing trends. खुद ही मान रखा है कि भाई हम तो ये लेंगे सब्जेक्ट, ठीक है, हाँ, क्योंकि हम भाई इसी में अच्छा करेंगे, ठीक है। हाँ, एक्चुअल में क्या होता है ना कि प्रमोशंस क्या होता है ना, प्रमोशन समझो, मैं बता रहा हूँ। मुझे बाबा साहब भीमराव अंबेडकर की एक बात बहुत अच्छी लगी जो उन्होंने बोली थी लोअर कास्ट के लिए, जब तक पॉलिटिक्स आपके हाथ में नहीं आएगी ना तब तक आपका विकास नहीं हो सकता। और जब तक महिलाएँ हमारे यहाँ पे राजनीति में उच्च स्तर पे फ्रीली नहीं आएँगे, फ्रीली, कठपुतली बन के नहीं, फ्रीली, तब तक हमारा, आप देखिए ना हमारे यहाँ पे ट्रेंड चल रहा है, ठीक है, प्रधान, महिला प्रधान है, वो प्रधान पति, प्रधान के पति हैं, वही सब काम चलाएँगे, क्योंकि सीट रिजर्व है ना, इसलिए महिलाओं को चुनाव लड़ा देंगे, प्रधानी का काम अपना संभालेंगे। एक पंचायत आई थी वेब सीरीज बहुत अच्छी, उसमें आप देखेंगे वो सेम बिल्कुल कैरेक्टर दिखाया, बहुत अच्छी चीज दिखाया, वो सोसाइटी से काफी जुड़ के है, ठीक है। हाँ, नेक्स्ट आप देखेंगे प्रोफेशन, ठीक है, प्रोफेशन के आधार पर देखेंगे, ठीक है, stereotyping in profession is still more glaring, ठीक है। अब देखिए हमारे यहाँ पे फीमेल बॉडी को ग्लैमर के साथ जोड़ा गया है, जोड़ा गया है, ठीक है, फैशन भाई साहब जीरो फिगर, ठीक है, आपने देखा होगा लोग उसी में मरे जा रहे हैं, लोग उसी में मरे जा रहे हैं, उसी में खत्म होते चले जा रहे हैं, ठीक है। हम्म, उसके बाद देखेंगे sports being still considered a gentleman game, और स्पोर्ट में पुरुषों को ज्यादा, ठीक है, हाँ, आगे बढ़ाया जा रहा है, क्यों? जेंटलमैन गेम माना जाता है। This discrimination is widely prevalent, particularly the so called tough professions such as police, armed forces. तो यहां से उनको अलग किया जाता है, पुलिस में, अरे पुलिस में कहां तुम जा पाओगे, अरे तुम आर्म्ड फोर्स में कहां जा पाओगे। इनको मालूम नहीं है कि कितने बड़े-बड़े कलाकारी कर रखे हैं उन लोगों ने, ठीक है। आगे देखें, the wrongful stereotyping goes to the extent of women, ठीक है, even naming professional, professional designations after gender. Chairman होता है ऑफिस में और वर्कमैन होता है। देखिए मैन मैंने कैपिटल में कर दिया, आप समझ जाएँगे, चेयरमैन वर्कमैन। कहीं पे चेयर वुमेन और वर्क वुमेन नहीं है, सब जगह मैन लगा हुआ है। ये शो करता है कि नहीं करता है? बिल्कुल शो करता है, ठीक है। एक हमारे यहाँ सोसाइटी जजमेंटल होती है, अगर महिला इस इन कामों में आ जाती है तो उसके साथ में एक प्री एक जजमेंटल हो जाते हैं, नहीं ऐसा होगा वैसा होगा, ठीक है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। नेक्स्ट, फेमिनाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर, ये लो, ठीक है, क्यों? क्योंकि हमारे भारत में <laughs> हमारे भारत में ब्रेड विनर कौन होगा? मेल होगा।
ये ब्रेड विनर है भाई साहब, रोटी कमाने का काम तो यही कर सकता है, ठीक है। हाँ, मैंने क्या बोला, अपनी अपनी समस्या के पीछे खुद जिम्मेदार है मेल, ठीक है, bread winners and thus migrate in search of job, और इसीलिए वो जॉब करने जाएँगे। ये वो हैं जिन्होंने जन्म लिया इस धरती पर ब्रेड विनर बन के, यही घर चलाएँगे। और महिलाओं ने जन्म लिया है care giver, care giving ethics है उनकी, ठीक है, वो केयर करेंगी। पूरी थ्योरी अलग कर दी। और ये ब्रेड कमाने शहर में जाएँगे और महिलाएँ एग्रीकल्चर करेंगे, confining 75% rural women to agriculture. देखिए क्या फेमिनाइजेशन ऑफ एग्रीकल्चर हो रहा है, ठीक है। नेक्स्ट, पॉलिटिकल डिसीजन मेकिंग, ठीक है, पॉलिटिकल डिसीजन मेकिंग। बेटा सिस्टरहुड वो कहेगा ना, जब जब खुद आप समाज बदलना चाहेंगे तो सम, कल मैंने आंसर राइटिंग में लिखवाया था ना, if you want to change the society then change yourself first, ठीक है। जिनको लगता होगा कि उनके साथ गलत हो रहा है, पहले वो खुद में सुधार करें। जिस दिन वो खुद की सुधार खुद में सुधार करेंगे उसके बाद प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। जब जमीन नहीं उनके नाम पे, प्रॉपर्टी है नहीं, देखिए यहां प्रॉब्लम क्या है, प्रॉपर्टी उनके नाम पे नहीं है, लोन मिलेगा नहीं, और मुसीबत के साथ आपको एग्रीकल्चर करना है, ठीक है। पॉलिटिकल डिसीजन मेकिंग, ये देखिए, India stands 149th behind even Pakistan, Bangladesh and Afghanistan in the rank list of the percentage of women representatives in the parliament. Women represent a meager 14% with only 77 women candidate out of the 543 in the 17th Lok Sabha in the aftermath of the 2019 general elections. देख रहे हैं आप, women रिप्रेजेंटेशन हमारा पे केवल 14% है, 77 वुमेन कैंडिडेट थी 543 में 17th लोकसभा में। क्लियर है? हाँ, सबसे वर्स्ट कंडीशन क्या थी? अभी आपने देखा होगा 2019 में लोकसभा के इलेक्शन हुए थे, आपको मालूम है लोकसभा इलेक्शन में 8000 कैंडिडेट थे। मतलब आपने देखा होगा एक सीट पे कई कैंडिडेट लड़ते हैं चुनाव, जीत के तो पहुंचेंगे कितने, 543, लेकिन 8000 लोगों ने फॉर्म भरा था और 8000 लोगों में 10% भी महिलाएँ नहीं थी, केवल 715 महिलाएँ थी, बल्कि 8000 का 10% 800 होगा। इसमें भी आप देखोगे 85 वुमेन्स कम थी।
देख रहे हैं आप? यस, तो पॉलिटिकल डिसीजन मेकिंग में भी अगर आप देखेंगे या पॉलिटिक्स में भी हमारे यहाँ पे जेंडर स्टीरियोटाइपिंग देखने को मिलती है, ठीक है, और विमेन के साथ में डिस्क्रिमिनेशन वहां पे भी देखने को मिलता है, ठीक है। Son meta preference and declining child, child sex ratio है बेटा ये कि नहीं है बताइए? If I am not wrong, ठीक है, क्या gender stereotype have deprived women equal opportunity in the various spheres of the employment, equal wages, ठीक है, made them more vulnerable to the poverty. क्या विमेन की कंडीशन डिप्राइव्ड हो रही है, इक्वल अपॉर्चुनिटी नहीं है, ठीक है, एम्प्लॉयमेंट लेवल पे डिप्राइव्ड हो रही है, इक्वल वेजेस नहीं है, उनकी कंडीशन बहुत वल्नरेबल हो जाती है। क्या इसी वल्नरेबल कंडीशन के बाद अगर देखेंगे lack of the access of the resources, और रिसोर्स पे एक्सेस नहीं है, ठीक है, तो क्या इन सभी चीजों के कारण क्या विमेन को सेकेंड क्लास सिटीजन कंसीडर किया जाने लगा है? Yes, they are the treated as second class citizens. Okay, this in turn has manifested declining the child sex ratio. इसीलिए लोग जस्ट बिकॉज ऑफ दिस, क्योंकि रिसोर्स नहीं है, रिसोर्स पे अधिकार नहीं है, तो नहीं, अब बेटा ही चाहिए, बेटी नहीं चाहिए, रिसोर्स पे अधिकार नहीं मिलेंगे, इक्वल वेज नहीं मिलेगा। समाज में स्टीरियोटाइपिंग, कंजर्वेटिव सोसाइटी है, जेंडर को लेकर उनकी कंजर्व-, कंजर्वेटिव्स हैं, ठीक है, अलग-अलग सोच है, रूढ़िवादी लोग मौजूद हैं जो आगे लि-, मतलब लिबरल हो, मतलब लिबरलाइज होने ही नहीं देंगे, उदार, उदारता नहीं आने देंगे, तो क्या होगा? यही होगा, ठीक है। And missing girls in the meta son preference highlighted the economic survey 2017 18, uh, 17 और 18 में देखने को मिला है, ठीक है। इस प्रकार से, ठीक है, अगर आप देखेंगे तो फीमेल इन्फेंटिसाइड, ठीक है, अगर आप देखेंगे तो भ्रूण हत्या, ठीक है, और, अ, मतलब, अ, क्या कहते हैं कि भाई पहले ही आप देखेंगे कि पता कर लेते हैं, जांच करवा लेते हैं, अगर लड़की है तो हत्या करवा देते हैं, ठीक है, भ्रूण हत्या हो जाती है। क्यों हो जाती है? क्योंकि भाई साहब नहीं चाहिए, क्योंकि उसके पास समाज में ना वो, वो कंडीशन बहुत डिप्राइव्ड है, सेकंड क्लास सिटीजन माना जाने लगा है, ठीक है, ठीक है, गेटिंग द पॉइंट। चलो बस यहाँ पे हो गया खत्म ये, ठीक है, ये यहाँ पे हो गया कंप्लीट, क्लियर। चलो आगे, चलो अब यहाँ पे देखेंगे, ठीक है, चलो तो देखेंगे बच्चों। अच्छा नोट्स के लिए बताना था, नोट्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा at the rate Deepak sir UPSC, दूसरी बात, जो बच्चे लखनऊ के हैं वो ट्वेंटी नाइन्थ को थ्री पी एम पे मुझसे मिल सकते हैं लखनऊ के Unacademy सेंटर, जो कि अलीगंज कपूरथला में है, अलीगंज कपूरथला में, ठीक है। मैं स्ट्रेटजी पे डिस्कस करूंगा, अगर आपको कोई डाउट होगा तो आप मुझसे अलीगंज कपूरथला में मिल सकते हैं, ठीक है। हाँ, और दीपक सर यूपीएससी मेरा टेलीग्राम है, आप सर्च कर लेंगे, ठीक है जी हाँ। आगे समझ में यहाँ तक? चलिए बस आज के लिए इतना ही, ठीक है। और अभी आप देखेंगे आज लास्ट डेट है ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट की, तो गेट सब्सक्राइब Unacademy, ठीक है, you will get twenty percent discount for now only, ठीक है, क्योंकि आज छब्बीस तारीख है। इसके बाद आपको फिर फीस बढ़ी हुई मिलेगी, ठीक। हाँ, कोड यूज करें DEEPAK1 for my personal mentorship, personal guidance. Thank you so much for watching this session. Bye bye, take care, have a good day.